तो आइए मेरे दोस्त करते हैं क्लास को आरंभ। ध्यान दें, आपकी सेवा में ये नाइन टेंथ का मैं पेपर सॉल्व कर रहा हूं जो आपने संडे को टेस्ट दिया होगा। पहला सवाल है, 20% वार्षिक दर से 2000 रुपए का निवेश किया जाता है और ब्याज को अर्धवार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि किया जाता है, तो 18 माह के बाद राशि कितना प्राप्त होगा। सबसे पहले मेरे दोस्त आपको ये देखना है कि 20% का जो रेट है वो वार्षिक रेट है, जबकि यहाँ संयोजित छमाही हो रहा है। इसका मतलब हमारा रेट क्या काम करेगा, तो मेरे दोस्त हमारा रेट 10% काम करेगा। और 10% जब रेट काम करेगा तो 10% की रेट से कोई भी मूलधन एक संयोजन में एक बटा दस बढ़ जाएगा। और एक बटा दस बढ़ने का मतलब है कि प्रिंसिपल और अमाउंट का अगर हम रेशियो लगाते हैं तो 10 प्रिंसिपल एक ब्याज के साथ 11 बन जाएगा। ठीक है मेरे दोस्त, ये हुआ प्रथम संयोजन में। आपको सबसे पहले ये दिमाग लगाना होगा कि कितना संयोजन होने वाला है। तो छह छह महीने में अगर संयोजन होने वाला है तब तो 18 महीने में कितनी बार संयोजन होगा, 3 बार संयोजन होगा। तो क्या कहेंगे, पहला छमाही में दस से एक बढ़कर ग्यारह, दूसरा छमाही में फिर दस से एक बढ़कर ग्यारह और तीसरा छमाही में फिर दस एक के एक बढ़कर ग्यारह हो जाएगा। और इस प्रकार 18 महीने के बाद हम ये देखेंगे कि 1000 की राशि 1331 बन गया है। और मेरे साथियों, यही जो 1000 आपको प्रिंसिपल दिख रहा है वो क्वेश्चन में एक्चुअल में 2000 दिया हुआ है। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं कि अगर यहाँ प्रिंसिपल डबल है तो मेरे दोस्त हमारा इंटरेस्ट भी डबल होगा, यानी ये हमारा छब्बीस सौ बासठ हो जाएगा। आई होप कि आप सभी को ये बात समझ में आ रहा होगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। देखिए और मेरे दोस्त आगे बढ़ते रहिए। चलिए बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए आप लोग। त्रिभुज एबीसी डीईएफ के समरूप है। त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल 100 सेमी स्क्वायर और डीईएफ का क्षेत्रफल 49 सेमी स्क्वायर। त्रिभुज एबीसी का शीर्षलंब 5 सेमी है, तो डीईएफ का शीर्षलंब क्या होगा। अब देखिए, सबसे पहले इस क्वेश्चन को डिस्कशन करने से पहले आप एक पॉइंट देख लीजिए मेरे दोस्त।
देखिए दो समरूप त्रिभुज के जो एरिया का रेशियो होगा, दो समरूप त्रिभुज के जो एरिया का रेशियो होगा वो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड के स्क्वायर, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होगा। ठीक है, दूसरी बात, दोनों त्रिभुज के कॉरेस्पॉन्डिंग मीडियन यानी संगत माध्यिका के वर्ग के अनुपात में होगा। दोनों समरूप त्रिभुज के संगत परिमाप के वर्ग के अनुपात में होगा। साथ ही साथ कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बाइसेक्टर के स्क्वायर के रेशियो में होगा, इन रेडियस के स्क्वायर के रेशियो में होगा और सरकम रेडियस के स्क्वायर के रेशियो में होगा। ठीक है, इतना ही नहीं, संगत, ठीक है, शीर्षलंब कॉरेस्पॉन्डिंग परपेंडिकुलर के वर्ग के अनुपात में होगा। ठीक है, यानी आप कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का स्क्वायर कीजिए, आप कॉरेस्पॉन्डिंग हाइट का स्क्वायर करिए, आप संगत अंतः त्रिज्या का स्क्वायर कीजिए, आप संगत माध्यिका को स्क्वायर कीजिए, संगत परिमाप को स्क्वायर कीजिए। ठीक है, तो मेरे दोस्त आप ये देखिएगा कि इन सब के स्क्वायर के बराबर एरिया का रेशियो होता है। अब आइए आते हैं क्वेश्चन पे। आज हमारे पास दो त्रिभुज दिया है, त्रिभुज एबीसी और डीईएफ, ये दोनों आपस में क्या है, सिमिलर है। क्या आप लोगों को नोटिफिकेशन अभी भी नहीं गया है? एक बार आप लोग कमेंट, कमेंट करेंगे, आप लोग को नोटिफिकेशन गया नहीं गया? चलिए ध्यान दीजिए।
त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज डीईएफ दो त्रिभुज हैं, इन दोनों के जो एरिया का रेशियो होगा यही इसके संगत शीर्षलंब के रेशियो के वर्ग के अनुपात में होगा। यानी त्रिभुज एबीसी का शीर्षलंब पाँच है और त्रिभुज डीईएफ का शीर्षलंब एक्स है, ठीक है। दोनों के एरिया का रेशियो उनके संगत ऊंचाई के वर्ग के अनुपात में होगा, ठीक है। अब त्रिभुज एबीसी का रेशियो सौ है, त्रिभुज डीईएफ का हमारा उनचास है, जो मेरे दोस्त पाँच बटे एक्स के स्क्वायर के बराबर होगा। आप स्क्वायर ट्रांसफर करेंगे तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दस और बटे मेरे दोस्त सात, और ये आपका फाइव और अपॉन एक्स। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि पाँच दूनी दस, यानी ये कितना हो जाएगा आपका टू एक्स और बराबर सेवन। तो एक्स का मान क्या होगा थ्री पॉइंट फाइव। इस तरीके से मेरे दोस्त आप आराम से कह सकते हैं कि थ्री पॉइंट फाइव इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आइए मेरे दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। अब आप इसको देखिए, देखिए हमें ये कहता है कि सर इसे, इसे इस रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है, इसे इस रूप में लिखा जा सकता है। तो बताइए सर ये ऑप्शन का कौन सा ऐसा मॉडल है या कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इसको मेरे दोस्त इंडिकेट करता है। तो अब आप ही सोचिए, अगर इसको, इसको अगर इस रूप में लिखा जा सकता है, तो बताइए ना, यही चीज तो ऑप्शन में दिया है, कौन सा ऑप्शन है जिसको इस रूप में लिख सकते हैं। तो कॉमन सी बात है ना, सिक्स सेवन है, ये हो जाएगा सड़सठ बटे सौ, और ये सड़सठ सौ का मतलब क्या होता है चार और गुने पच्चीस, ठीक है, चार और गुने पच्चीस, ये हमारा हो जाएगा सड़सठ बटे सौ, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर मेरे दोस्त बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, हमें यह कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन द्विघात समीकरण है। तो अब देखिए द्विघात समीकरण हम उसी को कहते हैं जब वेरिएबल पर पावर भिन्न के रूप में ना हो। देखो यहाँ वेरिएबल में रूट है मेरे दोस्त, तो ये द्विघात समीकरण नहीं हो सकता। यहाँ भी x पर रूट है, ये भी द्विघात समीकरण नहीं हो सकता, है ना। लेकिन यहाँ बिल्कुल भी वेरिएबल पर रूट नहीं है। यहाँ a प्लस बी का अगर हम होल स्क्वायर भी करते हैं तो x square plus two x plus one plus x square और बराबर जीरो, तो ये हमारा हो जाएगा two x square plus two x plus one बराबर जीरो। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर, बढ़िए अब।
अब देखो मेरे दोस्त, सबसे पहली बात, कल से हमारे क्लास का टाइमिंग साढ़े नौ बजे ही रहेगा। अगर आप साढ़े नौ बजे लाइव नहीं होते हो तो आपका क्लास छूटेगा, जिसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। अब ये देखो, ये जो क्वेश्चन है ये क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन है, इलेवेंथ ट्वेल्थ का, जिसके लिए कौशलेंद्र सर कुछ ही क्षण के बाद आएंगे, बीच में आपको करवाएंगे, ठीक है। आइए हम मेरे दोस्त देखते हैं इस क्वेश्चन को। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं आप, इस प्रकार के क्वेश्चन में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से किसी एक को चेंज करिए। अगर मान लिया जाए कि आप न्यूमरेटर को चेंज करते हैं चाहे डिनोमिनेटर को, तो कैसे चेंज होता है? सैंतालीस में क्या जोड़ेंगे नब्बे, तो मेरे मित्र तैंतालीस, और कॉस बदल के क्या होता है साइन, ठीक है। उसी तरह से मेरे दोस्त आप इसको बदलिए, इकहत्तर में क्या जोड़ेंगे नब्बे, तो उन्नीस, और साइन बदल के क्या होगा, हो जाएगा कॉस। अब आप यहां से मेरे दोस्त जोड़ देखिए, ये कैंसिल आउट होके क्या होगा वन, और ये कैंसिल आउट हो क्या क्या होगा वन, और वन और वन को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दो। तो मेरे दोस्त ये तो हमारा हो गया अपना दो, लेकिन माइनस ये आठ और गुने कॉस साठ एक बटे दो स्क्वायर करेंगे हो जाएगा एक बटे चार, यानी कि दो और माइनस दो फाइनल आंसर क्या होगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा जीरो हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब देखो ये क्या है, एक बेलन की ऊंचाई चौदह सेमी है और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल 660 सेमी स्क्वायर है, तो उस बेलन का आयतन क्या होगा, ठीक है। अब यहां देखिए, बेलन का ऊंचाई दिया है, वक्र क्षेत्रफल दिया है और हमसे आयतन पूछा है। तो मेरे दोस्त देखो, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल तो टू पाई आर एच होता है और ये कितना दिया हुआ है 660। अब ये देखिए दो और पाई का मान बाईस बटा सात और इंटू आर एच, आर हमें नहीं मालूम और एच हो जाएगा चौदह, आर हमें नहीं मालूम और एच हमारा चौदह दिया हुआ है, ये हमारा 660 है। अब जो कटने वाला है उसको काट दीजिए, तो 22 और तिया छियासठ हो जाएगा, सात दूनी चौदह, यानी फाइनली आर बराबर हो जाएगा मेरे दोस्त पंद्रह और बटे में दो। ये हो गया हमारे आर का मान। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है, pi R square H. R square करेंगे तो 225 और बटे चार और इंटू एच, एच कितना है तो एच हमारा 14 है। अब यहां से आप देख लीजिए सात दूनी चौदह हो जाएगा, दो दूनी चार और इससे ये ग्यारह बार में, तो फाइनली हो जाएगा ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस और पाँच सत्ताईस, और ग्यारह दूनी बाईस, बाईस और दो हो जाएगा चौबीस, यानी चौबीस सौ पचहत्तर इस क्वेश्चन का आंसर होगा, option number C. I hope कि आपको ये बात समझ में आ रहा होगा, ठीक है।
आपको आराम से देखना होगा, आप नहीं देखेंगे, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल आराम से देखिए ना, जरूरत के हिसाब से, कोई जरूरी थोड़े है, जिसको जरूरत है वो देखिए। <laughs> एग्जामिनेशन के बाद पता चलता है किस चीज की जरूरत है और जरूरत नहीं है। आइए मेरे दोस्त, और सबसे बड़ी बात क्या है कि इस क्वेश्चन के अंदर आप ये देख रहे हैं गुना करने की आपको जरूरत नहीं था, ग्यारह का मल्टीपल देख लेते ऑप्शन में आप लगा देते, लेकिन आप कर भी लिए तो इतना नॉर्मल सा था, कोई बहुत बड़ी बात थी नहीं, ठीक है। अब ये देखो ये क्या है, कॉसेक फोर थीटा बराबर सेक सिक्सटी माइनस टू थीटा। तो बताइए सर थीटा बराबर क्या होगा? तो हम यहां से यही चीज कहेंगे, थोड़ा सा ध्यान दो क्या मेरे दोस्त, तो ये हमारे पास जो कॉसेक फोर थीटा है, हम इसको सेक नाइन्टी माइनस फोर थीटा तो लिख ही सकते हैं, आप कहोगे हाँ जी सर। अब यहां पर क्या है, सेक सिक्सटी और माइनस टू थीटा, ठीक है। अब थोड़ा सा इस पर देखिए, सेक नाइन्टी माइनस फोर बराबर sec sixty minus two theta, तो आप ही बताइए क्या नाइन्टी माइनस फोर थीटा जो है ये तो हमारा सिक्सटी माइनस टू थीटा के बराबर है। अब टू थीटा को इधर ले आएंगे तो माइनस में टू थीटा हो जाएगा और ये नब्बे जाके उधर मेरे दोस्त हमारा माइनस थर्टी हो जाएगा, यानी कि थीटा बराबर क्या हो गया है पंद्रह। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि थीटा का मान कितना है पंद्रह डिग्री, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब मेरे दोस्त इसको देखिए ये क्या है, अब यहां देख रहे हैं कि x बराबर a sec into a a cos alpha और sorry a sec alpha cos beta, y बराबर b सेक अल्फा और साइन बीटा और z बराबर c tan अल्फा। तो बताइए x square by a square, y square by b square और z square by c square क्या होगा। तो ऐसे सवाल को बनाने के लिए आप मेरे दोस्त बहुत ही आसान काम करना, अल्फा और बीटा दोनों को ही आप जीरो मान लो, ठीक है। और जीरो मानते ही देखो ये सवाल कितना आसान हो जाता है। सबसे पहले टेन जीरो डिग्री का मान जीरो हो जाएगा, तो मेरे मित्र जीरो इंटू समथिंग तो जीरो ही होगा, आप कहोगे हाँ। अब यहाँ देखो सेक जीरो डिग्री का मान तो वन होगा, लेकिन साइन जीरो डिग्री का मान जीरो होने से y का मान भी क्या होगा हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। और अब ये क्या है, तो हम ये देख पा रहे हैं ये हमारा a है और सेक जीरो डिग्री का मान वन और मेरे मित्र कॉस जीरो डिग्री का मान भी वन, तो x बराबर ये फाइनली क्या हो जाएगा हमारा a हो जाएगा। अब x का मान a है, y का मान जीरो और z का मान भी जीरो, तो लीजिए जैसे ही y का मान जीरो होगा ये कहानी खत्म, z का मान भी जीरो होगा तो ये भी कहानी खत्म, तो मेरे दोस्त बच जाएगा सिर्फ x square by a square. x का मान a है, a रखिएगा तो a स्क्वायर और बाई में हो जाएगा a स्क्वायर, जो कितना बन जाएगा मेरे दोस्त वन बन जाएगा। तो सीधा सीधा बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा एक हो जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट।
अब इसको देखते हैं ये क्या है मेरे दोस्त। ये हमें कहता है कि सर n के किसी पूर्णांक मान के लिए, मतलब n के किसी भी पूर्णांक मान के लिए अगर हम इसमें तीन से भाग दें तो क्या शेष आएगा। तो उसके लिए सोचने की जरूरत ही क्या है, आप डायरेक्ट ही तीन से भाग दे दीजिए ना। तो देखिए तीन का कोई भी पावर है, अगर वो कह दिया किसी भी पूर्णांक के लिए, अगर आप यहाँ पर रखते हो मेरे दोस्त, अपना भी एक मेमोरी आप लगा सकते हो। ओके, कौन सी मेमोरी लगाएंगे सर? मेमोरी आप ये लगा सकते हो कि तीन की पावर ये टू एन है, अब प्लस मेरे दोस्त ये नाइन एन है, और प्लस में ये थ्री है, और प्लस क्या, हम चाहेंगे तो पांच को तीन प्लस दो लिख सकते हैं ना। आप कहोगे हाँ सर। अब आप चुपचाप तीन से भाग दे दीजिए। तो आप देखिए ना, तीन से भाग दीजिएगा ये कट के रिमाइंडर जीरो हो जाएगा, तीन से इसमें भाग दीजिएगा ये भी जीरो हो जाएगा, और तीन से इसमें भाग दीजिएगा रिमाइंडर जीरो हो जाएगा, और तीन से दो में भाग दीजिएगा रिमाइंडर दो होगा। तो जीरो प्लस जीरो प्लस दो फाइनल आंसर क्या होगा, दो हो जाएगा। बहुत आसान है, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए। जीरो कैसे मानते हैं मेरे दोस्त, अल्फा हो बीटा हो एक ही एंगल हो, हमेशा वहां पर हम जीरो डिग्री मानते हैं, क्योंकि जीरो डिग्री मानने से अगर कहीं भी अनडिफाइन होगा तो 45 मानेंगे, अगर कहीं अनडिफाइन नहीं हुआ है तो हम जीरो डिग्री मान के चल जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। चलिए अब चलते हैं इस क्वेश्चन पे और इस क्वेश्चन को देखते हैं क्या है ये। वृत्त के बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखा की लंबाई पांच रूट थ्री यूनिट है। यदि वृत्त की त्रिज्या पांच यूनिट है तो वृत्त से बिंदु की दूरी कितनी होगी। अब देखिए मेरे दोस्त, ये हमारे पास एक बिंदु है, ठीक है, ध्यान देना। एक दोस्त मेरे हमारे पास ये वृत्त है, ये वृत्त का सेंटर है, इसके बाहर कहीं एक पॉइंट है, ठीक है। हमसे यही पूछ रहा है कि वृत्त के सेंटर से इस पॉइंट का डिस्टेंस क्या होगा, इस पॉइंट का डिस्टेंस क्या होगा, ठीक है। तो मेरे दोस्त यहां पर हम ये देख पा रहे हैं स्पर्श रेखा की लंबाई क्या है, तो स्पर्श रेखा की लंबाई पांच और रूट थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। साथ ही साथ मेरे दोस्त त्रिज्या कितना है, बात अगर त्रिज्या की होगी तो ये हमारे पास पांच है। त्रिज्या स्पर्श रेखा पर क्या होता है, लंब होता है। अब आप ध्यान दीजिए, ये हमारा पांच है, ये हमारा पांच रूट तीन है, तो हम इसको कैसे फाइंड करेंगे। अब किसी भी समकोण त्रिभुज में लंब है या आधार है, कर्ण कैसे फाइंड होगा, लंब स्क्वायर यानी पांच का स्क्वायर हमारा पच्चीस हो जाएगा और पांच रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस या पचहत्तर हो जाएगा, यानी फाइनली ये सौ होगा जिसका वर्गमूल दस आएगा। यानी आप आराम से मेरे दोस्त ये कह सकते हो कि दस, तो मित्र मेरे ये दस कहां से कहां आया है, तो देखिए ना, ये जो हमारे पास अभी दस आएगा, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, ये जो हमारे पास, ओह ये जो हमारे पास मेरे दोस्त अभी दस आएगा, ये दस कहाँ से कहाँ है, पूरा यहाँ से यहाँ तक दस है। और हमें क्या चाहिए, वृत्त से बिंदु की दूरी चाहिए। अब आप सोचिए, वृत्त से बिंदु निकालेंगे तो वृत्त तो मेरे दोस्त यहीं तक न है, तो हमको वृत्त से बिंदु की दूरी ये दूरी चाहिए। तो क्या कहोगे आप, आप कहोगे सर त्रिज्या पांच है तो त्रिज्या तो इधर भी पांच हो जाएगा। आप कहोगे हाँ जी सर। अब पूरा दस, अब पूरा दस में अगर ये पांच है तो ये भी हमारा क्या होगा, पांच होगा। तो वृत्त से बिंदु की दूरी जो है वो पांच हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। I hope कि आपको कोई समस्या नहीं हो रहा होगा। ठीक है, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। मेरे दोस्त बेरासी नंबर क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से आप देखिए और बहुत मजेदार तरीके से देखिए। देखिए ये हमें क्या कह रहा है, बिंदु ए, बिंदु बी और बिंदु सी। बिंदु ए जो है बी तथा सी से समदूरस्थ है, तो बताइए ए का मान क्या होगा। देखिए एक बिंदु हमारा ए है जिसका कोऑर्डिनेट जीरो कोमा टू है, वो दो बिंदु से समदूरस्थ है, किससे किससे, बिंदु बी से और मेरे दोस्त बिंदु सी से। अब आप यहां देख सकते हो बिंदु बी का कोऑर्डिनेट क्या है हमारा, तीन कोमा ए है, और बिंदु सी का कोऑर्डिनेट क्या है, तो मेरे दोस्त ये हमारा ए और कोमा फाइव है। देखिए ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, ये दोनों ही मेरे दोस्त इक्वी डिस्टेंस है। ठीक है, तो बिंदु ए बिंदु बी तथा सी से इक्वल डिस्टेंस पर अवेलेबल है। तो बताइए हमारे ए का मान क्या होगा। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि यदि हमारा ए बी बराबर है ए सी के, अगर ये ए बी और ए सी आपस में बराबर है तो इन दोनों का स्क्वायर भी आपस में बराबर होगा। ठीक है, अब अगर हम ए बी स्क्वायर निकालने जाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन और माइनस जीरो का स्क्वायर। तो मेरे मित्र ये हमारा, ध्यान दो अच्छे से, तीन और माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस मेरे दोस्त ए और माइनस टू का square A C square. A C square कैसे फाइंड करेंगे, ए माइनस जीरो का स्क्वायर पांच और माइनस दो का स्क्वायर। ठीक है, तो मेरे दोस्त हमने यहाँ पर ए बी स्क्वायर भी निकाल लिया और यहाँ पर हमने ए सी स्क्वायर भी निकाल लिया। अब मेरे दोस्त आप इसे सॉल्व करिए। जैसे ही आप सॉल्व करेंगे तो तीन का स्क्वायर तो आपका नौ होगा और ये आपका हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस का फोर ए और प्लस फोर हो जाएगा। ठीक है, और इसको ब्रेक करेंगे तो ये आपका ए स्क्वायर होगा और ये हमारा तीन का स्क्वायर नौ होगा। तो यहाँ से नौ से नौ हमारा मेरे दोस्त घट के जीरो हो जाएगा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर भी घट के जीरो हो जाएगा, यानी इधर फाइनली जीरो हो जाएगा। तब तो माइनस का फोर ए और बराबर अगर हमारा माइनस फोर हो जाएगा तब तो ए का मान हमारा यहाँ पर वन हो जाएगा, तो ए का मान वन हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर आपने वन निकाला होगा, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं हुआ होगा। स्लोप से भी थोड़ा बता दीजिएगा मेरे दोस्त, इसको आप स्लोप से कैसे बना सकते हो? ये थोड़ी ना बोला है कि एक ही लाइन पर, एक ही लाइन पर तीन बिंदु है। किसी बिंदु से दो बिंदु का समदूरस्थ होना ये इस बात का बिल्कुल भी प्रमाण नहीं है कि वे एक ही रेखा पर स्थित होंगे, वे अलग-अलग रेखा पे भी हो सकते हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं मेरे दोस्त अगले सवाल पे भी, अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरे जब तक तीन पॉइंट संरेखी नहीं होगा तब तक हम स्लोप भला कैसे लगा सकते हैं। ओके, अब थोड़ा इसको देखिए, ये क्या कहा है, जीरो दशमलव थ्री टू को पी बाई क्यू के रूप में लिखिए और बताइए क्या हो जाएगा। ये तो बहुत ही आसान है, सिंपल है, बत्तीस बटे निन्यानवे आपने सॉल्व किया होगा, कोई दिक्कत आपको नहीं हुआ होगा। ठीक है, बढ़िया, आगे चौरासी नंबर देखिए। अब मेरे दोस्त इसको देखिए, ये क्या लिखता है, ये लिखता है किसी त्रिभुज के तीनों ऊंचाई का योगफल इनमें से किस किसको दिखाएगा। ठीक है, तो आपको घबराने की बात नहीं है, हम मेरे दोस्त आपको तीनों ऊंचाई का योगफल दिखा देते हैं कि ये क्या होता है। जैसे ये ए, बी और सी, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास मेरे दोस्त एक त्रिभुज है। ठीक है, अब यहां से हम इस पर लंब डाल रहे हैं, ये हमारा एक हाइट हो गया, बी ई ये हमारा दूसरा हाइट हो गया, और मेरे दोस्त सी एफ ये जो हमारा है ये तीसरा हो गया। ठीक है, तो ए डी, बी ई और सी एफ ये हमारा तीन हाइट, तीनों हाइट का योगफल तीनों भुजा से क्या संबंध रखेगा, अब देखते हैं कि क्या संबंध रखता है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूं, अगर कोई समकोण त्रिभुज है, मान लीजिए कि पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है, तो यहां पर मेरे दोस्त 90 डिग्री के सामने का जो साइड होता है ये लार्जेस्ट होता है। ठीक है, मतलब सबसे बड़ा होता है, अकेला अकेले में पी क्यू से भी बड़ा होगा और क्यू आर से भी बड़ा होगा। यानी हम ये कह सकते हैं कि पी क्यू का मान जो है यहाँ पर पी आर से, ये पी आर है, पी क्यू का मान पी आर से छोटा होगा। उसी तरह से क्यू आर का मान भी जो होगा वो पी आर से क्या होगा, छोटा होगा। यानी समकोण त्रिभुज की किसी एक भुजा का मान कर्ण से हमेशा छोटा होता है। तो अगर हम आज एक ऊंचाई ए डी की बात कर लें तो ए डी, ए डी बी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें ए डी लंब है और ए बी कर्ण है, तो लंब ए डी का मान कर्ण ए बी के मान से क्या होगा, तो मित्र मेरे छोटा होगा।
उसी प्रकार से अब हम मेरे दोस्त इस त्रिभुज की बात करेंगे जिसमें लंब हमारा कौन है, लंब हमारा बीई है। तो मेरे भाई जब लंब हमारा बीई है, ठीक है, किसमें ए बी ई, ये लंब है तो ये हमारा कर्ण हो जाएगा, लेकिन ए बी का चर्चा तो कर लिए हैं। तीनों ऊंचाई को अलग अलग भुजा से रिलेशन दिखाइएगा। जब इसका मैंने इसके साथ संबंध देख लिया है तो अब बात आप इसकी करिए। तो जब बात आप इसकी करेंगे, ठीक है, एकदम ध्यान से, तो मेरे दोस्त इसकी अगर हम बात करते हैं ना एफ सी का, तो लीजिए एफ सी, एफ सी के लिए ये समकोण त्रिभुज हम ले रहे हैं, नब्बे डिग्री के सामने कर्ण ए सी हो जाएगा, तो एफ सी का मान ए सी से क्या होगा, छोटा होगा। अब एक और ऊंचाई हमारे पास रह गया है बी ई। तो मेरे दोस्त अगर हम बी ई की बात करते हैं तो बी ई और इसके लिए अगर ये समकोण त्रिभुज लेते हैं तो नब्बे डिग्री के सामने कर्ण बी सी हो जाएगा, तो बी ई का मान बी सी से छोटा हो जाएगा, यानी ये हमारा बी सी से छोटा हो जाएगा। यानी कि अगर हम किसी समकोण त्रिभुज का लंब लेते हैं तो उस समकोण त्रिभुज के कर्ण से लंब हमेशा छोटा होगा। अगर हम आज इस तीनों को ऐड कर देते हैं तो आप देखिएगा कि A D plus F C और प्लस मेरे दोस्त बी ई, ठीक है, ये छोटा होगा किससे, परिमाप से, यानी A B plus A C और प्लस बी सी परिमाप से छोटा हो। तो ये बात आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि हमारा तीनों ऊंचाई का जो योगफल होगा वो मेरे दोस्त परिमाप से छोटा हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं यहां से आगे अगले क्वेश्चन। देखिए हमें ये कह रहा है कि के के किस मान के लिए तीनों बिंदु आपस में संरेखी होगा। अगर तीन बिंदु आपस में संरेखी होगा तो आप ये ध्यान रखेंगे, ये संरेखी वाला जो मामला है ना, ये आप देख लिए मेरे दोस्त, तीनों ऊंचाई का योगफल जो है तीनों भुजा के योग से छोटा होगा। तो क्या कह रहे हैं, तीनों ऊंचाई का योगफल जो है वो तीनों भुजाओं के योग से क्या होगा, कम होगा। यानी हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो गया, बी हो गया। कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए। ठीक है, आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। अब यहाँ पचासी नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है के के किस मान के लिए ये तीन पॉइंट आपस में संरेखी है। अगर दोस्त मेरे तीन पॉइंट आपस में संरेखी है तो तीन बात तो आप हमेशा ही ध्यान रखिएगा, ये हमारा ए, ये हमारा बी और ये हमारा सी। ठीक है, यदि तीनों आपस में संरेखी होंगे, यदि तीनों आपस में संरेखी होंगे, बात को समझने की कोशिश करिएगा, ये तीनों पॉइंट अगर आपस में संरेखी होंगे तो मेरे दोस्त यहां पर तीन रिलेशन होगा। पहला रिलेशन तो ये होगा कि छोटे छोटे दो छोटे छोटे दूरी का योगफल बड़े दूरी के बराबर हो, और दूसरा मेरे दोस्त क्या होगा, ध्यान से इसको देखें, तो छोटे छोटे दूरी का योगफल बड़े दूरी के बराबर होगा। और दूसरा रिलेशन यहां होगा एरिया ऑफ ट्रायंगल, त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो होगा। और तीसरा रिलेशन क्या होगा मेरे मित्र, स्लोप ऑफ ए बी बराबर होगा स्लोप ऑफ बी सी के, ठीक है, और बराबर होगा स्लोप ऑफ ए सी के, ठीक है। अब जरा यहां देखिए, अगर ये तीन पॉइंट आपस में संरेखी होंगे, पॉइंट ए, पॉइंट बी और पॉइंट सी, तो ऐसी अवस्था में इनका स्लोप आपस में बराबर हम कर सकते हैं, यानी ए बी का स्लोप हम बराबर कर सकते हैं बी सी के स्लोप के। बस आप बराबर कर लीजिए। दो बिंदु से गुजरने वाली लाइन का स्लोप क्या होता है, y2 two minus y one और मेरे दोस्त x2 two minus x one, ठीक है, y2 two minus y one, x two minus x one. तो आप यहां पर ये देखेंगे y2 two minus y one करेंगे तो ये k माइनस सिक्स हो जाएगा, x2 two minus x one करेंगे तो ये आठ माइनस चार हो जाएगा, और BC का अगर स्लोप लेते हैं y2 two minus y one तो माइनस छः और माइनस के करेंगे, और x2 two minus x one तो मेरे मित्र बारह और माइनस आप आठ करने जाएंगे, ठीक है। तो आइए चार है, चार से इधर गुना करेंगे, फोर के और माइनस चौबीस, चार से माइनस चौबीस और मेरे दोस्त माइनस फोर के। अब हम यहाँ देख रहे हैं आठ के और ये मेरे दोस्त हमारा जीरो हो जा रहा है, इसका मतलब के का मान तो जीरो हो गया, ठीक है। तो के का मान यहाँ पर क्या आ गया है, जीरो आ गया है। हम उम्मीद करते हैं कि ये बात आपको समझ में आ रहा होगा। चलें आगे। अब इसको देखिए मेरे दोस्त, ये हमारा क्या है दोस्त, मेरे ये क्वेश्चन है, एक नाव धारा के विपरीत दिशा में पांच किलोमीटर की दूरी और धारा की दिशा में साढ़े सात किलोमीटर की दूरी 45 मिनट में ट्रेवल करता है। तो आप बस इतना ध्यान रखिए कि धारा की दिशा और धारा के विपरीत दिशा। हो गया सर क्या? आइए मेरे दोस्त, मैंने आप लोगों से कहा था कि नाइन टेंथ में आप लोग को थोड़ा सा इलेवन ट्वेल्थ का भी क्वेश्चन करना होगा और उसके लिए अपने टीम में सबसे अनुभवी कह सकते हैं कौशलेंद्र सर आपकी सेवा में आ गए हैं। तो यहाँ से अभी क्लास ट्वेल्थ के जो क्वेश्चन हैं पहले सर करेंगे उसको और उसके बाद मैं आगे आपको अभी कुछ क्वेश्चन और कंटिन्यू करूँगा और फिर आप जैसा कि थंबनेल में देख पा रहे हो कि हम तीन आदमी मिलकर आपकी सेवा करेंगे, तो फिर आगे एस के सुमन सर कंटिन्यू करेंगे, लेकिन अभी कौशलेंद्र सर के बाद फिर मैं आपके सामने दस आ, कुछ क्वेश्चन के लिए आऊँगा मेरे दोस्त, और फिर जाके सुमन सर आएंगे। तो कंटिन्यू बन के आप अब देखते रहिए और काम करते रहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। चलिए शुरुआत करते हैं। ये सब क्वेश्चन जो ठीक लगाया हुआ है नंबर यहाँ से एक क्वेश्चन था आपका। चलिए सबको गुड गुड मॉर्निंग बाय, रात है तब भी गुड मॉर्निंग, पहली मुलाकात में बोला ही जाता है। चलिए देखते हैं हम लोग। तो हमारे सवाल में है सबसे पहले आपका क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी फाइव। तो सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, सेवेंटी फाइव नंबर सवाल शायद करा दिए हैं सर क्या, ये सेवेंटी फाइव नंबर सवाल, इसको आप देखिए। क्वेश्चन ये इलेवन ट्वेल्व के सिलेबस पर है। क्वेश्चन कर रहा है कि यदि y बराबर है e के पावर x log x तो dy by D x का मान क्या होगा, यानी डिफरेंशिएशन से सवाल है। Y बराबर है e के पावर x log x, तो आप सभी जानते हैं कि अगर y बराबर u गुना v हो तो dy by D x बराबर होगा u गुना v का डिफरेंशिएशन जोड़ v गुना u का डिफरेंशिएशन, यानी dy by D x बराबर हो गया u इंटू we का डिफरेंशिएशन। तो log x का डिफरेंशिएशन होता है one by x plus v into u का डिफरेंशिएशन, यानी e के पावर x का डिफरेंशिएशन। तो e के पावर x कॉमन ले लेंगे तो मिल जाएगा one by x plus log x, आपका आंसर होगा e के power x into one by x plus log x, answer हो जाएगा सी। सेवेंटी फाइव का आंसर होगा सी। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत लोग सही बनाए हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर है आपका नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री।
क्वेश्चन नंबर 93, ये सवाल है आपका प्लस टू के सिलेबस से। कह रहा है कि यदि ए बराबर है एक दो तीन चार पाँच और बी बराबर है एक तीन पाँच सात नौ, तो ए माइनस बी, और यहाँ साइन छूटा हुआ है, ये ए माइनस बी और बी माइनस ए, इसके साथ क्या है, यूनियन या इंटरसेक्शन, ये पता नहीं चल रहा है। और सवाल हमको पहले मिला भी नहीं था कि हम इसको वेरीफाई कर लेते, हम एट रैंडम अभी इस सवाल को देख रहे हैं। तो ए माइनस बी तक तो ठीक है, बी माइनस ए ठीक है, यानी इसमें होना चाहिए ए माइनस बी और बी माइनस ए के साथ कुछ ऑपरेशन तो होना चाहिए। खैर कोई बात नहीं। ए माइनस बी का मतलब होता है ए का एलिमेंट जो बी में नहीं है, ए का एलिमेंट जो बी में नहीं है, ए का एलिमेंट जो बी में नहीं है, यानी देखिए एक दो तीन चार पाँच, बी में एक है तो इसको छोड़ देंगे, तीन है तो इसको छोड़ देंगे, पाँच भी है तो इसको छोड़ देंगे, तो ए का एलिमेंट बच गया दो और चार, तो ये हो जाएगा आपका दो और चार, ये ए माइनस बी हो गया। इसी प्रकार से B minus A, B minus A का मतलब बी का एलिमेंट जो ए में नहीं है, बी का एलिमेंट लिखना है जो ए में नहीं है, तो ए में कौन कौन हो गया, देखिए वन और फाइव है, वन थ्री फाइव है, तो बच जाएगा सेवन और नाइन। अब इन दोनों का कुछ ऑपरेशन होना चाहिए जो सवाल में हमको नहीं दिख रहा है। ए माइनस बी और बी माइनस ए, इसके बीच में क्या होगा ये पता नहीं है। तो दो चार सात नौ, दो चार सात नौ जो लोग बोल रहे हैं आंसर वो तब होगा जब इसके बीच में यूनियन हो जाए, तो हम भी इसी को मान लेते हैं A minus B union B minus A. हालांकि ये सवाल में हमको नहीं दिख रहा है कहीं, तो हम उसी के आधार पर बना देते हैं। यूनियन रहेगा तो हो जाएगा दो चार सात नौ, यानी इनको मिला देंगे। और अगर इंटरसेक्शन सवाल में होगा तो इंटरसेक्शन वाला का आंसर हो जाएगा इन दोनों में कॉमन, तो दो चार सात नौ में कोई नहीं है तो फाइव हो जाएगा। आप सवाल में देख लीजिएगा कि सवाल में क्या लिखा हुआ है, यूनियन होना चाहिए तो यूनियन होना चाहिए, तो ये आंसर होगा दो चार सात नौ। आपको जो सीखने वाली बात है वो यही देख लीजिए, ए माइनस बी का मतलब ए का एलिमेंट जो बी में नहीं है, बी माइनस ए का मतलब बी का एलिमेंट जो ए में नहीं है। इसके बाद सवाल नंबर है one twenty one, one twenty one.
121 121 कह रहा है कि n के किस मान के लिए a का पावर n प्लस वन जोड़ b के पावर n प्लस वन बटा a का पावर n जोड़ b के पावर n, a और b का गुणोत्तर माध्य है। तो ध्यान दीजिए, a और b के बीच का जो गुणोत्तर माध्य है वो होना चाहिए root A B, root A B, ये ध्यान देना है। A और b के बीच का अरिथमेटिक मीन रहता तो ये होता a plus B by two. A और b के बीच का हार्मोनिक मीन होता तो ये होता टू ए बी बटा ए प्लस बी। तो एक तरीका बनाने का ये है कि ये जो क्वांटिटी आपका दिया हुआ है ये रूट ए बी के बराबर है, इसको कैलकुलेट कर लीजिए और एन का मान निकाल लीजिए। दूसरा बात है कि एन के मान को पुट करके देख लीजिए कि इसमें से कौन सा मान आ रहा है। जैसे एन का मान अगर हम वन पुट करते हैं तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर बटा ए प्लस बी, ये कभी भी रूट ए बी के बराबर नहीं होगा। अगर हम दो रखते हैं तो ये हो जाएगा A cube plus B cube बटा ए स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर, कभी नहीं होगा। तो सी पुट करके देख लेते हैं, तो सी रख देंगे तो मिल जाएगा ए का पावर वन बाई एन का वैल्यू वन बाई टू, तो one by two plus one यानी थ्री बाई टू जोड़ बी का power three by two divided by A का पावर वन बाई टू और जोड़ बी का पावर वन बाई टू, इसको भी रूट ए बी में ट्रांसफर नहीं करेंगे। ये सवाल है आपका 121। तो इसका मतलब इसका जवाब इनों इनमें से कोई नहीं होगा, इनका जवाब होगा इनमें से कोई नहीं, कोई नहीं। अगर इस सवाल को बना के देखना चाहते हैं तो हम चाहेंगे कि इसका सॉल्यूशन कर दें। देखिए इसको सॉल्यूशन कैसे करेंगे। ए का पावर एन प्लस वन और जोड़ बी का पावर एन प्लस वन बटा ए का पावर एन जोड़ बी का पावर एन बराबर है रूट ए बी, यानी ए का पावर हाफ इंटू बी का पावर हाफ। तो आप लिखेंगे ए का पावर एन प्लस वन जोड़ बी का पावर एन प्लस वन बराबर होगा ए का power n plus one by two into B का पावर वन बाई टू जोड़ यहाँ पर होगा ए का power one by two into B का power n plus one by two. अब सिमिलर पावर को एक साथ रखिए, इनको यहाँ ले आइए, ए का पावर एन प्लस वन और माइनस ए का power n plus one by two into B का पावर वन बाई टू बराबर ए का power one by two into B का power n plus one by two minus इसको यहाँ लेके चले जाइए बी का पावर एन प्लस वन। अब आप देखिए यहाँ ए का पावर है एन प्लस आधा और यहाँ है एन प्लस पूरा, तो कॉमन लेंगे तो आधा कॉमन हो जाएगा, यानी ए का पावर एन प्लस आधा कॉमन हो गया, तो एन प्लस वन था तो ए का पावर आधा बच जाएगा और ये बी का पावर हाफ बच गया। यहाँ पर देखिए बी का पावर एन प्लस वन और यहाँ बी के पावर एन प्लस आधा, तो बी के power n plus half common हो जाएगा, बचेगा ए का पावर हाफ माइनस बी का पावर हाफ, ये दोनों कट गया तो बच जाएगा ए का power n plus one by two, इसको यहाँ ले आएंगे बी का power n plus one by two बराबर हो जाएगा वन, यानी ए बटा बी का power n plus one by two बराबर होगा कुछ नहीं है वन, तो वन को आप लिखते हैं something to the power zero, तो बेस बराबर हो गया यानी पावर बराबर होगा तो n plus one by two बराबर जीरो, यानी एन बराबर माइनस वन बाई टू। तो इस सवाल का सही जवाब होगा माइनस वन बाई टू। अगले सवाल में है, अगला सवाल है आपका 121 के बाद 123 नंबर सवाल है। 123 नंबर सवाल, 123 नंबर सवाल है, ये देखिए निकालना है आपको I dot J cross K plus J dot K cross I plus K dot I cross J। तो ध्यान दीजिए A dot B cross C को कहते हैं scalar triple product of A B C, और इनको लिखा जाता है ए बी सी से, ऐसे A dot B cross C। तो डॉट और क्रॉस का प्रोडक्ट निकालने के लिए हम लोग कैसे निकाल लेंगे, ये ध्यान दीजिएगा। क्रॉस प्रोडक्ट के लिए, क्रॉस प्रोडक्ट के लिए आप यूज कीजिएगा ऐसे एंटी क्लॉकवाइज में ये है आई, ये है जे, ये है के। तो ध्यान दीजिएगा I डॉट जे बराबर होगा के, जे डॉट के बराबर आई, के डॉट आई बराबर जे। ऐसे आइएगा एंटी क्लॉकवाइज में तो पॉजिटिव और क्लॉकवाइज में जाइएगा तो निगेटिव। जैसे I dot J, I cross J है तो के हो जाएगा, यानी दो को छोड़ करके तीसर का साइन पॉजिटिव होगा जब एंटी क्लॉक में जाएंगे और निगेटिव होगा जब क्लॉक में जाएंगे।
तब देखिए ये हो जाएगा आपका I dot J cross K है, देखिए जे क्रॉस के है, ऐसे जा रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज में ही जा रहे हैं इसी डायरेक्शन में, तो जे क्रॉस के बराबर क्या हो जाएगा आई, तो I dot I plus J dot K cross I, देखिए के क्रॉस आई तो मिल जाएगा J plus K dot I cross J, ये देखिए आई क्रॉस जे तो मिल जाएगा के। अब ध्यान दीजिए कि ए डॉट ए निकालेंगे तो क्या होगा, तो आप फॉर्मूला जानते हैं कि ए डॉट बी बराबर होता है ए बी कॉस थीटा। तो ए डॉट ए मतलब दोनों वेक्टर सेम हो गया, और दोनों वेक्टर सेम हो गया तो उसके बीच का एंगल हो जाएगा जीरो, तो ये कॉस जीरो हो जाएगा वन, तो ये मिल जाएगा ए बी इंटू वन। अब बी के जगह पर ए ही रख दीजिए, तो I डॉट आई मतलब आई का मैग्नीट्यूड इंटू फिर से आई का magnitude into cos zero. I unit vector है तो इसका मैग्नीट्यूड वन होता है, आई यूनिट वेक्टर है तो ये भी वन और कॉस जीरो भी वन, तो वन इंटू वन यानी one plus one plus one यानी आंसर हो जाएगा आपका थ्री। ये आंसर है आपका सी। सी। क्या प्रश्न है भाई आपका, बोलिएगा, क्या जवाब दें आपको। इसके पहले एगो सवाल और था, ये 122 नंबर भी सवाल है, इसको देखिएगा। कह रहा है कि find the differential equation representing the family of curve y बराबर a sine x plus b, y बराबर a sine x plus b where a and b are arbitrary constant. एक कर्व है y बराबर a sine x plus b और आपको निकालना है इससे डिफरेंशियल इक्वेशन। तो डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे फॉर्म करते हैं? डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करने के लिए हम इसको उतना ही बार डिफरेंशिएट करते हैं जितना इसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या है, और डिफरेंशिएट करने के बाद जो एक इक्वेशन बच जाता है आर्बिट्ररी कांस्टेंट से फ्री, वही आपको इक्वेशन प्राप्त होगा। तो देखिए y बराबर दिया हुआ है a sine x plus b, दो कांस्टेंट है तो दो बार डिफरेंशिएट करेंगे तो d y by d x बराबर होगा a और साइन x प्लस बी का हो जाएगा cos x प्लस बी और फिर x का वन और b का जीरो। अगर हम d two y by d x square निकालें तो a और cos x प्लस बी का हो जाएगा minus sine x plus b और फिर x का वन b का जीरो, यानी d two y by d x square बराबर हो गया minus a sine x plus b, और a sine x plus b को आप लिख सकते हैं बाई, यानी d two y by d x square बराबर होगा माइनस बाई, यानी आप इसको इधर ले आएंगे तो आपको मिल जाएगा d two y by d x square plus y बराबर जीरो, प्लस बाई बराबर जीरो। एक सौ इक्कीस, बाईस, फिर तेईस भी है, यहाँ पर एक सौ इक्कीस हो गया, एक सौ बाईस हो गया, एक सौ तेईस हो गया, एक सौ चौबीस भी है। एक सौ चौबीस नंबर भी प्लस टू से सवाल है। आप देखिए कह रहा है कि ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट है और पी ए बराबर zero point three, P B बराबर जीरो पॉइंट फोर, तो पी ए यूनियन बी बराबर क्या होगा? तो पी ए यूनियन बी का फॉर्मूला होता है P A plus P B minus P A intersection B. यहां तक तो आप क्लास टेंथ में पढ़ते हैं, क्लास टेंथ तक के प्रोबेबिलिटी में यह सवाल होता है। अब नई बात यहां हो गया कि स्वतंत्र घटना है, ए और बी जो है वो इंडिपेंडेंट इवेंट है, A and B are independent event. तो यहां आपको सीखने के लिए बात हो जाएगी कि पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर हो जाएगा पी ए गुना पी बी। बस यही एक नया फॉर्मूला लगा देंगे, सवाल बन जाएगा। तो पी ए यूनियन बी का वैल्यू हमको मिल जाएगा, पी ए यूनियन बी बराबर होगा पी ए जिसका मान है zero point three, P B जिसका मान है जीरो पॉइंट फोर और minus P A intersection B के जगह पर होगा पी ए गुना पी बी, यानी जीरो पॉइंट थ्री गुना जीरो पॉइंट फोर यानी जीरो पॉइंट वन टू। इसको जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन जीरो में से घटा देंगे जीरो पॉइंट वन टू तो मिल जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एट। आंसर होना चाहिए जीरो पॉइंट फाइव एट, यानी इस सवाल का जवाब मिल जाएगा आपको बी। फिर से हम बता दें कि इंडिपेंडेंट इवेंट है तो आपको मिलेगा पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर होगा पी ए गुना पी बी। इंडिपेंडेंट इवेंट है, इंडिपेंडेंट इवेंट का मतलब होता है कि ए और बी के, ए के होने से या न होने से बी के प्रोबेबिलिटी में कोई फर्क न पड़े। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है एक सौ पच्चीस नंबर, जीरो से pi by two root tan x plus root tan x जोड़ रूट कॉट एक्स। तो इस सवाल को कैसे बनाएंगे, ध्यान दीजिए। अगर कोई फंक्शन जीरो से ए है और ऊपर में एफ ऑफ एक्स है, नीचे में भी एफ ऑफ एक्स है और a plus b minus x मिल जाए, अगर इस टाइप का मिल जाए तो इसका आंसर होगा upper limit minus lower limit by two. ध्यान दीजिएगा, यहां देखिए एफ एक्स बराबर है रूट टेन एक्स, तो यहां भी आपको रूट टेन एक्स मिल गया। और यहां देखिए a plus b minus x यानी zero plus pi by two, तो ये हो गया cot of zero plus pi by two minus x, तो कॉट नाइन्टी माइनस एक्स को कहते हैं टेन एक्स कॉट, तो फिर से आपको वही चीज वैल्यू मिल गया, तो इसका आंसर क्या मिल जाएगा, upper limit minus lower limit by two, यानी pi by four, pi by four. तो इसका आंसर क्या मिल जाएगा, पाई बाई फोर। कोई इसमें आंसर नहीं है तो आंसर होना चाहिए नन ऑफ दीज, होना क्या चाहिए, यही होगा नन ऑफ दीज। अगर आप सवाल को बनाना चाहें तो इस सवाल को हम बनाएंगे कैसे, देखिए सवाल दिया हुआ है एफ ऑफ एक्स बराबर जीरो से pi by two under root tan x divided by under root tan x plus under root cot x d x. इसको मान लीजिए इक्वेशन वन, आई बराबर इसको मान लेते हैं, लेट आई बराबर हो गया जीरो से pi by two under root tan x बटा अंडर रूट टेन एक्स जोड़ under root cot x into d x. अब यहाँ एक्स को रिप्लेस कर दीजिए a plus b minus x में, ये प्रॉपर्टीज है कि जीरो से a f of x d x रहे तो आप इसके बदले में लिख सकते हैं जीरो से a f of a plus b minus x d x, यानी आई बराबर होगा जीरो से पाई बाई टू, ऊपर में हो जाएगा tan pi by two minus x यानी कॉट एक्स, ये हो जाएगा कॉट एक्स और ये हो जाएगा आपका टेन एक्स डी एक्स। इसको मान लीजिए दो, अब एक और दो को जोड़ दीजिए तो आई और आई मिल करके हो जाएगा टू आई और जीरो से पाई बाई टू, ये दोनों को जोड़ेंगे तो एलसीएम सेम हो जाएगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों सेम हो जाएगा। अंडर रूट टेन एक्स जोड़ under root cot x divided by under root tan x जोड़ अंडर रूट कॉट एक्स और ये डी एक्स, ये पूरा आपका कट जाएगा तो मिल जाएगा टू आई बराबर जीरो से पाई बाई टू, सिर्फ बचेगा डी एक्स, डी एक्स का इंटीग्रेशन होगा एक्स, जीरो से पाई बाई टू, यानी टू आई बराबर होगा pi by two minus zero, इसीलिए आई बराबर होगा pi by two minus zero by two यानी पाई बाई फोर। यही ट्रिक्स बन जाता है upper limit minus lower limit का आधा, यही हम पहले बताए थे, इसको ध्यान दीजिए, हमने यही बताया upper limit minus lower limit का आधा, ये ट्रिक्स है। तो ट्रिक्स कुछ और नहीं होता है बल्कि एब्सेंस ऑफ स्टेप्स होता है, स्टेप को हटा देंगे तो आपको मिल जाएगा। और इसके बाद सवाल आपका क्या है भाई, इसके बाद ये मैट्रिक्स है, ये सवाल मैट्रिक्स का है। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि ए बराबर है cos alpha minus sine alpha, sine alpha cos alpha और ए प्लस ए का ट्रांसपोज बराबर है यूनिट मैट्रिक्स, आई का मतलब होता है यूनिट मैट्रिक्स और इसका ऑर्डर वही होगा जो दिया हुआ सवाल का ऑर्डर है, यानी वन जीरो जीरो वन। उसके बाद आप ये देख रहे होंगे ए डैश, इसको बोलते हैं ए का ट्रांसपोज, ए का बोलते हैं ट्रांसपोज, और ट्रांसपोज का मतलब होता है रो के एलिमेंट को कॉलम में लिख देना। तो सवाल कह रहा है कि ए प्लस ए का ट्रांसपोज बराबर है यूनिट मैट्रिक्स, ए आपका हो गया cos alpha minus sine alpha, sine alpha cos alpha, और ए का ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, तो जो आर वन में है वो सी वन में आ जाएगा, ये आर वन में है कॉस अल्फा और माइनस साइन अल्फा। इसी प्रकार से ये हो जाएगा साइन अल्फा कॉस अल्फा बराबर में होगा वन जीरो जीरो वन। अब इसको आप जोड़ेंगे तो कॉस अल्फा और कॉस अल्फा ये हो जाएगा टू कॉस अल्फा। इसके लिए पहले आपको थ्योरी जानना चाहिए कि दो मैट्रिक्स का जोड़ तब होता है जब दोनों का ऑर्डर सेम हो, और दोनों मैट्रिक्स को जोड़ने के लिए सिर्फ कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को हम जोड़ देते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को जोड़ देंगे तो माइनस साइन अल्फा और साइन अल्फा जीरो, ये हो जाएगा जीरो और ये हो जाएगा टू कॉस अल्फा, ये मिल जाएगा वन जीरो जीरो वन। अब यहां लगाएंगे कि कोई दो मैट्रिक्स बराबर है, कोई दो मैट्रिक्स बराबर है, इसका मतलब कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट बराबर होगा, तो टू कॉस अल्फा वन के बराबर होगा, ये जीरो यहाँ है ही, ये जीरो यहाँ है ही, तो टू कॉस अल्फा बराबर होगा वन, यानी कॉस अल्फा बराबर होगा वन बाई टू। और आप जानते हैं कि कॉस में वन बाई टू मान किसका होता है, तो कॉस साठ डिग्री का होगा, यानी अल्फा का मान होगा साठ डिग्री, जिसको कहते हैं pi by three. So answer is B, answer is B. वाह, बहुत लोग जवाब सही दिए हैं। Simple Kumari, D Singh, Santosh Kumar, Neha Mishra, Akash Das, Priya Singh, Sonu Kumar, R S G academy Fatehpur Gaya से हैं, प्रवीण कुमार यादव जी, मुकेश जी, खुशबू जी, बाप रे बाप, बहुत लोग सही जवाब दिए हैं। सर इसका बीडीएफ पीडीएफ कहाँ से मिलेगा? माननीय अमरजीत सर आपको इसके बारे में सब कुछ बताएंगे आपको।
मेरे हिस्से का और जो सवाल है वो हम देख लेते हैं। और सवाल है आपका, ये सवाल है क्वेश्चन नंबर 127, कहता है एन पी फाइव बराबर 20 गुना एन पी थ्री, तो एन का मान क्या होगा। आप जानते हैं कि एन पी आर बराबर होता है फैक्टोरियल एन बटा फैक्टोरियल एन माइनस आर, तो एन पी फाइव का मतलब हो गया एन का पांच फैक्टर लिखिए, n into n minus one, n minus two, n minus three, n minus four, और नीचे में पांच का फैक्टोरियल लगा दीजिए, पाँच चार तीन दो एक बराबर होगा बीस गुना एन पी थ्री, यानी एन का तीन फैक्टर लगा दीजिए घटते हुए क्रम में, और नीचे में तीन का फैक्टोरियल लगा दीजिए। देखिए एन का साफ हो जाएगा, n minus one, n minus two ये साफ हो जाएगा, नीचे में तीन दो एक साफ हो जाएगा, तो बचेगा एन माइनस तीन गुना एन माइनस चार बराबर होगा पांच चौका बीस और गुना बीस, चार सौ। इसका मतलब ये हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस चार एन और तीन एन सात एन प्लस बारह बराबर चार सौ, यानी एन स्क्वायर माइनस सात एन माइनस चार सौ में बारह घटा दीजिएगा तो तीन सौ अट्ठासी हो जाएगा। अब गुना करके तीन सौ अट्ठासी जोड़ घटाव करके सात, ये होनी चाहिए थी बात। कुछ मिस्टेक होगा, कुछ मिस्टेक हो गया है। एन पी फाइव फिर से हम देख लेते हैं। एन पी फाइव का मतलब होगा एन का पांच फैक्टर, यानी n into n minus one into n minus two into n minus three, एक दो तीन चार, एगो एन माइनस चार, और बटा में हो जाएगा पांच का फैक्टोरियल, पांच चार तीन दो एक, और इधर हो जाएगा बीस गुना एन पी थ्री, यानी n into n minus one into n minus two बटा तीन दो एक, तीन दो एक तो कटेगा और ये तीनों फैक्टर भी कटेगा, तो हम सही जा रहे हैं। N minus three into n minus four बराबर होगा पांच चौका बीस गुना बीस।
क्या हुआ? एन पी फाइव बराबर है बीस गुना N P three, N minus five का फैक्टोरियल होगा बाई ऑप्शन फैक्टोरियल पाँच के जगह एन माइनस फाइव का फैक्टोरियल होगा। नहीं, आप जो बोल रहे हैं वो सही बोल रहे हैं, लेकिन उसको तोड़ने पर यही मिलेगा। एन पी फाइव बराबर हुआ ना फैक्टोरियल एन बटा फैक्टोरियल एन माइनस फाइव, हाँ एन माइनस फाइव। अच्छा अच्छा, ठीक बोल रहे हैं, ठीक बोल रहे हैं। एन पी आर बराबर होगा N into N minus one into N minus two dot dot dot. ठीक बोल रहे हैं, ठीक बोल रहे हैं। यहाँ हम जल्दी में फॉर्मूला अलग लिख दे रहे हैं। यहाँ पर आपको ये लगाना होगा एन पी वन बराबर एन, एन पी टू बराबर होगा N into N minus one और एन पी थ्री बराबर होगा N into N minus one into N minus two. खाली ऊपर में, नीचे फैक्टोरियल नहीं होगा। तो देखिए दिया हुआ है, दिया हुआ है आपका एन पी फाइव बराबर बीस गुना एन पी थ्री। तो एन पी फाइव का मतलब हो गया N into N minus one गुना एन माइनस टू गुना एन माइनस थ्री गुना एन माइनस फोर गुना एन माइनस फाइव। अब नीचे में फैक्टोरियल फाइव जो है ना वो एन सी आर का मान हो जाता है। वो एन सी आर का हम लिख रहे थे, बार बार मेरे ध्यान में वही आ रहा है एन सी आर, ये है एन पी आर बराबर बीस गुना एन पी थ्री। यानी सवाल बहुत साधारण है, थोड़ा हम उसको एन सी आर समझ रहे हैं, बार बार मेरे माइंड में वही जा रहा है। तो ये देखिए ये कट जाएगा, N into N minus one into N minus two, ये कट जाएगा। एन पी फाइव एक दो तीन चार पांच फैक्टर, पांच फैक्टर में इतना ही रहेगा। अब देखिए ये हो जाएगा N minus three into N minus four बराबर बीस। अब तो बेहद आसान हो गया, लेफ्ट हैंड साइड हो गया दो लगातार नंबर का गुणनफल, तो इसको भी लिख देते हैं दो लगातार गुणनफल, यानी पांच चौका बीस, तो एन माइनस थ्री पांच के बराबर होगा, यानी एन माइनस थ्री बराबर पांच, तो एन बराबर आठ, या एन माइनस फोर फोर के बराबर होगा, तो ये हो जाएगा एन बराबर आठ, यानी हर स्थिति में एन बराबर मिल रहा है आठ। समझ में आ गया होगा, एन बराबर आठ। हाँ फॉर्मूला गलत अप्लाई कर रहे थे, सो सॉरी, सो सॉरी।
So sorry, extremely sorry. N P R बराबर होता है फैक्टोरियल एन बटा फैक्टोरियल एन माइनस आर, और एन सी आर बराबर होगा फैक्टोरियल एन बटा फैक्टोरियल आर गुना फैक्टोरियल एन माइनस आर। तो ये वाला बात हम लगा दे रहे थे। एन पी वन बराबर एन, एन पी टू बराबर N into N minus one, इसी प्रकार से एन पी थ्री बराबर N into N minus one into N minus two. लेकिन अगर एन सी वन लिखा जाए तो एन होगा, एन सी टू बराबर होगा N into N minus one by two, और एन सी थ्री हो जाएगा N into N minus one into N minus two बटा तीन का फैक्टोरियल। यानी डिवाइड करते हैं कॉम्बिनेशन में, परमुटेशन में नहीं। और इसका रीजन ये होता है कि एन सी आर बराबर ही होता है N P R by factorial R, यानी अरेंजमेंट में फैक्टोरियल आर से डिवाइड कर देते हैं तो आपको मिल जाता है सिलेक्शन, सिलेक्शन। अगला सवाल है आपका, एक है एक सौ उनतीस, मेरे हिसाब के सवाल में ये है, ये तो काफी आसान है डिटर्मिनेंट, आप जानते होंगे, इसको बना लीजिएगा। ग्यारह बारह तेरह, बारह तेरह चौदह, तेरह चौदह पंद्रह, ये कैलकुलेशन है सिर्फ डिटर्मिनेंट में। इसके कैलकुलेशन को आप ऐसे ही बना लीजिएगा। क्या कर लीजिएगा भाई, देखिए क्या कर लेते हैं, सी टू में से सी वन को घटा देते हैं और सी थ्री में से सी टू को घटा देते हैं। सी टू में से सी वन घटा दीजिए और सी थ्री में से सी टू को घटा दीजिए, तो आपको मिल जाएगा डिटर्मिनेंट बराबर ग्यारह बारह तेरह, और बारह में से ग्यारह घटाएंगे एक, तेरह में से बारह घटाएंगे एक, चौदह में से तेरह घटाएंगे एक, फिर तेरह में से बारह घटाएंगे एक, चौदह में से तेरह घटाएंगे एक, पंद्रह में से चौदह घटाएंगे एक। आप देख रहे हैं कि इस डिटर्मिनेंट का दो गो कॉलम आइडेंटिकल हो गया, सी टू और सी थ्री सेम हो गया। तो अगर किसी डिटर्मिनेंट में कोई दो रो या कोई दो कॉलम सेम हो जाए तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो होगा। रंजन सिंह, आज अमरजीत सर का क्लास नहीं होगा क्या? सब कुछ जानते हुए भी मतलब अनजान बनकर के सवाल पूछते हैं यूट्यूब पर। आप जानते हैं कि इस क्लास को अमरजीत सर ही लेते हैं, हम सिर्फ वही सवाल बनाने आते हैं जो हमारे हिस्से का दो चार होता है। तब भी ये सब चीज पूछने का क्या जरूरत है रंजन जी, बड़े हो गए हैं, बड़े होने का परिचय दीजिए, टीचर बनने जा रहे हैं भैया। और मेरे सवाल का, मेरे हिस्से का सवाल इधर नहीं है, बीस मीटर ऊंची मीनार इधर भी नहीं है, ये सब सवाल अब अमरजीत सर कराएंगे। और कोई सवाल है? नहीं है। और कोई सवाल? ये एक एक सवाल एक सौ बीस नंबर है, 120 नंबर सवाल है, इसको भी आप कर सकते हैं। ये है two tan theta divided by one plus tan square theta. ये फॉर्मूला है साइन टू थीटा का। तो थीटा के जगह पर रख दीजिए तीस डिग्री तो साइन तीस दूनी साठ, साइन साठ का मान क्या हो जाएगा? साइन साठ ही है, साइन साठ ही है। और कोई सवाल नहीं है। ये एक सवाल है, ए एक्स स्क्वायर जोड़ बी एक्स प्लस सी का आलेख किस प्रकार होगा? परवलयाकार होगा। क्वाड्रेटिक का जो ग्राफ है ये होता है पैराबोलिक परवल के आकार का। एक पैराग्राफ होगा पैराबोला अपवर्ड और एक होगा डाउनवर्ड। ये डिपेंड करेगा ए के मान पर, जब ए पॉजिटिव होगा तो अपवर्ड और जब ए निगेटिव होगा तो डाउनवर्ड। और कोई सवाल मेरा नहीं है। हम देखते हैं सर को। नासिर सर मेरा हो गया है। तो ये सभी सवाल आपका प्लस टू से रिलेटेड सवाल था, इसको हम लोगों ने कर लिया है। अब आपके बीच आएंगे माननीय अमरजीत सर, तो उनको लगा होगा कि कुछ टाइम ज़्यादा लगेगा इसलिए अभी हुए, तो एक दो मिनट आप लोग वेट कीजिए, तब तक देखते हैं एक दो सवाल और। सर हैं, कंटिन्यू करें, छोड़ दें? चलिए ठीक है, तो शुभ रात्रि मेरे तरफ से, बहुत बहुत धन्यवाद। तैयारी करते रहिए और रिजल्ट को प्राप्त करने का पूरा प्रयास कीजिए। सवाल के रूप में मत देखिए कि कौन है कौन नहीं है, बस आपको सीखने का मौका मिलना चाहिए और जहां से सीखने को मौका मिले वहां से सीखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुभ रात्रि।
चलिए करते हैं आरंभ एक बार फिर से क्लास का। सभी का <clears throat> स्वागत है, वेलकम है। आ, क्या आप लोग को आ, सब कुछ ऑडियो वीडियो ठीक ठाक जा रहा है? <clears throat> अगर जा रहा होगा तो मैं क्लास आरंभ करूंगा। चलिए तो हम मेरे दोस्त एक बार फिर से कंटिन्यू करते हैं आपकी सेवा। आइए ध्यान दीजिए। देखिए आप लोग लाइक और शेयर तो ज़रूर करते रहें अपने अपने ग्रुप, अपने अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, जहां भी आप शेयर कर सकते हैं, शेयर, लाइक, कमेंट, ये सब की भरमार रहना चाहिए, है ना। <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं छियासी नंबर क्वेश्चन से। एक नाव धारा के विपरीत दिशा में पाँच किलोमीटर और धारा के दिशा में साढ़े सात किलोमीटर पैंतालीस मिनट में तय करती है। तो देखिए मेरे दोस्त, धारा की दिशा में और धारा के विपरीत दिशा में, धारा की दिशा में साढ़े सात किलोमीटर और धारा के विपरीत दिशा में पाँच किलोमीटर, ठीक है। अगर हम दिशा में जाएंगे तो दिशा वाली चाल से जाएंगे, धारा के विपरीत जाएंगे तो विपरीत वाली चाल से जाएंगे, ठीक है। और इस प्रकार जो हमें समय लगेगा वो पैंतालीस मिनट, पैंतालीस मिनट के को घंटा में बदल लीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या कहा, यदि धारा की दिशा में पाँच किलोमीटर जाए, धारा की दिशा में पाँच किलोमीटर जाए और धारा के विपरीत मेरे दोस्त ढाई किलोमीटर जाए, ठीक है, तो इनको पच्चीस मिनट का समय लगता है, ठीक है। और आप क्या करिए, इस पच्चीस मिनट को भी घंटे में बदल लीजिए, ठीक है। अब मेरे दोस्त हमें कहता है कि धारा की दिशा में छह किलोमीटर की दूरी जाने में कितना टाइम लगेगा, मतलब साफ हो गया, धारा की दिशा में छह किलोमीटर जाना है, यानी छह किलोमीटर की दूरी और चाल काम करेगा नाव प्लस धारा, यानी किसी भी सूरत में हमें नाव प्लस धारा की स्पीड चाहिए, ठीक है। अब देखिए हम कैसे नाव प्लस धारा निकालते हैं। अगर नाव नाव प्लस धारा का मतलब धारा की दिशा में नाव की चाल निकालना है, तो इसके लिए हमको नाव माइनस धारा को काटना पड़ेगा, यानी इसे हमें सेम करना होगा। ये पाँच है, इसको भी पाँच बना दो, उसके लिए दो से गुना, दो से आपको इधर भी करना होगा और दो से आपको इधर भी करना होगा। अब आपको कुछ भी नहीं सोचना है और मेरे दोस्त सीधा सीधा क्या करना है, इसे घटा देना है। घटाते ही पाँच बटे बी माइनस एस, पाँच बटे बी माइनस एस खत्म हो जाएगा। साढ़े सात में अगर दस घटता है तो माइनस में दो दशमलव पाँच और बटा बी प्लस एस होगा।
और ये हमारा पैंतालीस बटे साठ में पचास बटे साठ घटेगा तो माइनस में पाँच बटे साठ हो जाएगा। मेरे दोस्त यहाँ से ये हमारा कैंसिल आउट हो चुका है। अब देखिए ढाई दूनी पाँच और मेरे मित्र दो से कटेगा तीस बार में, तो यहाँ से बी प्लस एस बराबर आ गया है तीस किलोमीटर पर आवर। अब देखिए यही <clears throat> यही मेरे दोस्त छह किलोमीटर की दूरी अगर तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाएगा, है ना, दिशा वाली स्पीड तीस आया है, तो एक बटे पाँच घंटे का समय लगेगा, जिसे आप मिनट में बदलेंगे तो मेरे दोस्त बारह मिनट का टाइम लगेगा, यानी बारह मिनट इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है आप सभी को ये बात समझ में आया होगा। एकदम मेरे दोस्त दिल से आशीर्वाद है, सभी को आशीर्वाद है। पता नहीं आप लोग कहाँ से कोई दस ले आए हैं, कुछ ले आए हैं। स्टॉक एंड शेयर का क्या हुआ? स्टॉक एंड शेयर मैंने आज दिन में करा दिया था, वीडियो के शुरू में भी बोल दिया हूँ। स्टॉक एंड शेयर को मैंने करा दिया है, दो घंटे इक्यावन मिनट का टाइम मुझे लगा, बारह बजे दोपहर में, आज बीस मई है और आज ही मैंने मेरे दोस्त करवाया है। ठीक है, तो जो लोग आप में से स्टॉक एंड शेयर नहीं देखे होंगे वो स्टॉक एंड शेयर देख लीजिएगा। अगर वीडियो खोजने में दिक्कत होगा तो stock and share Amar by Amarjeet sir search कीजिएगा और थोड़ा सा नीचे जाइएगा, आपको मिल जाएगा। ठीक है, और जितना आप लोग stock and share by Amarjeet sir search करेंगे ना तो वो सर्चिंग में आ जाएगा, इसलिए आप लोग क्या करना है कि stock and share by Amarjeet sir search करना है, तो देखिएगा वो दो तीन थोड़ा सा स्क्रॉल करने पर आपको वो मिलने लगेगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब मेरे दोस्त इसको देखते हैं ये क्या है। देखिए कहता है चौदह सेमी त्रिज्या और 45 डिग्री केंद्रीय कोण वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आप सभी जानते हैं कि थीटा बटे तीन सौ साठ और पाई आर स्क्वायर चौदह और गुने चौदह। ठीक है, तो मेरे दोस्त जैसे ही हम इसे सॉल्व करेंगे तो 45 से ये आठ बार में जाएगा और सात दूनी चौदह और दो से मेरे मित्र चार बार में। ठीक है, फिर दो से आप देखो ग्यारह बार में, फिर दो से देखोगे ये सात बार में, यानी फाइनल आंसर आपका सेवेंटी सेवन होगा। ठीक है, और ऐसे भी मेरे दोस्त कॉमन सेंस वाली बात है, क्या कहोगे क्या कॉमन सेंस वाली बात है, इतना हमको सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं है, हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर 22 जैसे ही देखे तो कहने का मतलब 22 से क्या कोई नीचे कटने वाला था? बिल्कुल भी नहीं, यानी कि 22 में ग्यारह ग्यारह अवेलेबल है, प्राइम नंबर अवेलेबल है, तो हम देखेंगे किस ऑप्शन में ग्यारह से कौन सा ऑप्शन कट रहा है, यानी ग्यारह का मल्टीपल कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर बी दिख गया, आप यूँ ही आंसर लगा दीजिएगा। आइए मेरे दोस्त देखते हैं ये क्या है। ये हमसे कह रहे हैं कि माध्यिका क्या होगा। अब आप ये समझिए, माध्यिका के लिए सबसे पहले नंबर ऑफ टर्म काउंट कीजिए, तीन तीन छः और छः तीन नौ एक दस। मेरे मित्र दस टर्म हैं आपके माध्य, ठीक है। अब दस टर्म है, अगर आपके पास वक्त है तो आप चाहो तो इसके इसे असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में सजा सकते हो तो सजा लो, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है सजाने का तो आप काम ऐसे भी कर सकते हो। क्या, जब नंबर ऑफ टर्म इवन होता है तो वैसी स्थिति में माध्यिका बराबर होता है एक बटे दो। क्या, एन बाई टूवा पद, तो एन बाई टूवा पद अगर कहते हैं तो पदों की संख्या दस है, दस बटे दो यानी कि पांचवा पद हो जाएगा, ठीक, पांचवा पद, और plus N by two plus वनवा, तो दस बटे दो यानी पाँच, पाँच प्लस वन यानी कि छठा पद आपको लेना होगा, छठा पद, ठीक है। नंबर ऑफ टर्म जब <coughs> इवन होते हैं तो माध्यिका बराबर होता है वन बाई टू, ठीक है, one by two N by टूवा पद और plus N by two plus वनवा पद, ठीक है। तो आइए मेरे दोस्त एक बटा दो हो जाएगा। अगर पांचवा पद ढूंढना है कोई बात नहीं, आप छोटे टर्म को काटते चले जाइए। ये हमारा पहला टर्म हो गया, ठीक है, इसके बाद ये हमारा दूसरा हो गया, फिर ये हमारा तीसरा हो गया, फिर ये हमारा चौथा हो गया, ठीक है। तो मेरे दोस्त फिर हमारा पांचवा और छठा कौन होगा, तो पांचवा भी एक सौ तिरपन होगा और छठा भी एक सौ तिरपन होगा, यानी 153 प्लस 153। तो मेरे मित्र इस अर्थ में हमारा आंसर 153 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है, 153, 153, 153। चलिए बहुत बढ़िया, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की। अब हम नवासी नंबर क्वेश्चन पर आ रहे हैं, ध्यान से आप देखिए। 50 छात्रों का माध्य 40 था, बाद में यह पता चला कि प्राप्तांक 43 को गलती से 23 पढ़ लिया गया है, सही माध्य क्या होगा। कहने का मतलब साफ है कि जिसे 43 गिनना था अगर आपने उसे 23 गिन लिया, तो 43 को अगर 23 गिन लिए तो कितना कम गिन लिए, तो मेरे दोस्त आपने 20 कम गिन लिया। तो कम गिन लिया इसका मतलब ज्यादा गिनना चाहिए था, यानी कम गिनने से माध्य अगर 40 आया था तो सही सही गिनते तो 40 से ज्यादा आता, क्योंकि 43 को 23 ही गिने हैं तो माध्य आया है 40। अगर आप 43 को 43 गिने होते तो 40 से ज्यादा आता। ठीक है, कितना ज्यादा मेरे दोस्त? 20 ज्यादा। लेकिन माध्य में माध्य ही जुड़ेगा ना, ये 40 माध्य है 50 संख्या का, तो इसको भी 50 संख्या का माध्य बना दीजिए, यानी 50 से भाग दे दीजिए, तो ये आपका 0.4 आ जाएगा। जैसे ही आप जोड़िएगा चालीस दशमलव आपको चार दिखेगा, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हमारा सी नंबर दिख जाएगा। सभी लोगों का आंसर सी नंबर आ रहा है, कहीं दिक्कत किसी को है ही नहीं। ठीक है, आइए मेरे दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। देखो, जब हम <clears throat> दो पासा को फेंका जाता है, दोनों पासा पर अंक पांच आने की प्रायिकता क्या होगी? दोनों पासा पर अंक पांच आने की प्रायिकता क्या होगी? जब दो पासा को फेंकेंगे तो टोटल घटना 36 होगी, है ना, जिसमें सबसे छोटा जो होगा मेरे दोस्त, जब सब पर दोनों पर वन वन आएगा और मेरे दोस्त इसी कड़ी में दोनों पर पांच पांच की बात कर रहे हैं, तो दोनों पासा पर पांच पांच केवल और केवल एक बार आएगा, यानी हमारे अनुकूल परिणाम एक हो गए और टोटल परिणाम कितने हो जाएंगे? 36। तो मेरे दोस्त एक बटा छत्तीस इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। सभी भाई ने एक बटा छत्तीस, एक बटा छत्तीस आंसर दे दिया है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर, बढ़ते रहिए। देखिए ये क्या है, एक घनाभ का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल दिया है, लंबाई चौड़ाई, लंबाई और ऊंचाई भी दिया है, चौड़ाई हमसे पूछ रहा है। आप सबको पता है कि टू इंटू एल बी, ठीक है, प्लस में एल एच और प्लस में बी एच, यही मेरे दोस्त हमारा क्या है, घनाभ का टोटल सरफेस एरिया जो 236 दिया हुआ है। ठीक है, हमारा, हमारे पास एल का मान 8 दिया है और हमारे पास एच का मान 6 दिया है। देखिए ये 2 है, ठीक है, 2 से आप काट ही दीजिए उसको, 118 हो जाएगा। एल बी करेंगे तो बी को एक्स मान लीजिए, बी को एक्स मान लीजिए, आठ एक्स हो जाएगा। एल एच करेंगे 48 हो जाएगा, बी एच करेंगे सिक्स एक्स हो जाएगा और बराबर ये 118 हो जाएगा। यहां से आप चौदह एक्स अगर करते हैं और ये जाके उधर घटता है तो 70, एक्स का मान आपका 5 आ जाता है। बहुत ही आसान मेरे दोस्त, एक्स का मान 5 हो जाएगा और कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ऐप लैपटॉप में चलेगा मेरे दोस्त। इसके लिए आ, आपको यहाँ पर टेक्निकल मेंबर से बात करना होगा और फिर आपके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसको आप देखिए, कह रहा है कि संख्या अठहत्तर, अड़सठ, चौंतीस और उन्यासी में आठ और चार के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा। आठ का अगर स्थानीय मान निकालेंगे तो आठ और इसके बाद दो और दो चार डिजिट है तो इस पर चार जीरो डाल दीजिए, ये स्थानीय मान हो गया। और चार का स्थानीय मान अगर आप निकालते हैं तो मेरे दोस्त ध्यान दीजिए चार और चार के बाद दो डिजिट है तो आपको दो जीरो डालना होगा। और आइए मेरे दोस्त अब आप सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ सॉल्व करेंगे जीरो जीरो और ये हमारा छः हो जाएगा, ये हमारा नौ है और ये हमारा सात है। उन्यासी हजार छः सौ इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। एक बहुत ही सिंपल वैल्यू है, आ, सिंपल चीज है जिसे आप मेरे दोस्त प्लेस वैल्यू कहते हैं। और ये प्लेस वैल्यू हमारा क्या, सॉरी प्लेस वैल्यू तो आप समझ ही गए, फेस वैल्यू क्या होता है तो देखिए जैसे कि पांच का अगर हमसे फेस वैल्यू पूछा जाएगा, ठीक है, तो मेरे दोस्त पांच का फेस वैल्यू आपका पांच ही होगा। दूसरी बात मैं आपको ये भी बता देता हूं, किसी डिजिट का फेस वैल्यू वही होता है चाहे वो दशमलव के बाद रहे या पहले। जैसे मान लीजिए कि 143 और 0.786 और 9, मेरे दोस्त यहां पर अगर किसी ने हमसे ये कह दिया कि इस 9 का स्थानीय मान क्या होगा, तो दशमलव के बाद का मामला है ना, तो 9 को आप लिख लीजिए। बस आप ये देखिए कि 9 जो है वो डेसिमल के बाद केमा स्थान पर है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा स्थान पर है, तो दशमलव के बाद जेमा स्थान पर है, नीचे में एक पर उतना ही जीरो डाल दीजिए। दशमलव के बाद चौथा स्थान पर था इसलिए हमने नीचे में एक बार चार जीरो डाल दिया, यानी मेरे दोस्त ये हमारा स्थानीय मान हो गया दशमलव के बाद वाले नंबर का, ठीक है। चलिए तो चलते हैं मेरे दोस्त आगे और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आइए तिरानवे नंबर क्वेश्चन ये कौशलेंद्र सर ने आपको कराया है। अब आइए चौरानवे नंबर क्वेश्चन पर। चौरानवे नंबर क्वेश्चन क्या है मेरे दोस्त, ये हमसे कहता है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक इनके महत्तम समावर्तक का चौदह गुना है। लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक का योगफल 600 है। पहली संख्या 280 तो दूसरी संख्या क्या होगी। अब देखिए ना, बड़ा स्पष्ट लिखा है कि एलसीएम जो है ना वो 14 गुने एचसीएफ के बराबर है। एलसीएम एचसीएफ के 14 गुने के बराबर है। मेरे दोस्त एलसीएम और प्लस एचसीएफ ये दोनों मिलकर मेरे दोस्त 600 है, ठीक है। अब आप एलसीएम के जगह 14 एचसीएफ रख सकते हैं प्लस एक एचसीएफ और बराबर हो जाएंगे 600। ये हमारा 15 एचसीएफ और बराबर 600 हो गया, तो एचसीएफ का मान कितना हो गया 40, ठीक है। अब एचसीएफ का मान जैसे ही 40 आ गया तो एलसीएम हो जाएगा 14 गुने 40।
आप कैसे काम करते हो? पहली संख्या, ठीक है, आपने पढ़ा होगा, पहली संख्या और गुने दूसरी संख्या बराबर एलसीएम, एलसीएम तो हमारा चौदह गुने चालीस है और इंटू एचसीएफ, और एचसीएफ हमारा कितना है, चालीस है। तो पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ। आइए सॉल्व करते हैं। इससे सात बार में, सात से ये दो बार में कटेगा, फाइनल आंसर हमारा अस्सी हो जाएगा। तो क्या हम उम्मीद करें कि आपको समझ में आया होगा? बिल्कुल। बढ़ते हैं मेरे दोस्त क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। ठीक है, आइए सब लोग बिल्कुल बना रहे हैं अच्छे से, अच्छे से आप लोग चल भी रहे हैं। ठीक है, अब यहां पर देखिए किसी अंक गणितीय, ठीक है भाई, कह रहा है किसी मध्यम असमितीय बंटन में बहुलक और माध्य दिया है, माध्यिका का मान क्या होगा? आप सब जानते हो तीन गुने माध्यिका, ठीक है, तीन गुने माध्यिका बराबर बहुलक और प्लस दो गुने माध्य होगा। तीन गुने माध्यिका बराबर बहुलक प्लस दो गुने माध्य होगा। तो तीन गुने माध्यिका बराबर बहुलक प्लस दो गुने माध्य, आप इस पर मेरे दोस्त बैठा करके आराम से सॉल्व कर लेना। ठीक है, आपके पास बहुलक माध्य दिया है, बैठा देना, सॉल्व कर लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसकी बात करते हैं छियानवे नंबर क्वेश्चन की। हमें कह रहे हैं कि अल्फा और <coughs> बीटा इस द्विघात के मूल हैं, one by alpha plus one by beta क्या होगा? तो वन बाय अल्फा और प्लस वन बाय बीटा बराबर, मेरे दोस्त ये हमारा अल्फा बीटा है, ये हमारा बीटा प्लस अल्फा है। अगर हम देखें तो अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा? आपको ये पता है कि alpha plus beta minus B, तो बी आपका खुद ही है माइनस तीन और बाई ए, तो ए आपका वन हो जाएगा तो तीन हो जाएगा। फिर अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, सी बाई ए, तो सी आपका पांच है और ए आपका वन है, तो ये आपका पांच हो जाएगा। तो इस तरह से अल्फा प्लस बीटा हमारा तीन है और अल्फा इंटू बीटा हमारा फाइव है। तो मेरे दोस्त यहाँ पर तीन बटे पांच इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। ठीक है, तो आप लोग मेरे दोस्त इसी तरह से कंटिन्यू आगे मेरे दोस्त काम करते रहें, चलते रहें। ठीक है, तो ये आपके लिए, तो हम आप लोगों से पहले ही मैंने कहा था कि हम तीन लोग मिलकर आपकी मदद करेंगे। तो आ, कुछ दौर मेरी सेवा रही, कुछ दौर कौशलेंद्र सर की सेवा रही, और अब यहां से आगे आपकी सेवा में एस के सुमन सर आएंगे। ठीक है, तो एस के सुमन सर यहां से आपकी सेवा करेंगे। तो मेरे दोस्त आप लोग चलते रहिएगा। और कल के लिए मैं आपको बता देता हूं, क्लास बिल्कुल आ, मुझे लगता है कि साढ़े नौ बजे, साढ़े नौ बजे से ही हम लोग आरंभ होंगे। अभी आपकी ये क्लास चलेगी आगे, है ना। हम तीनों लोग मिलकर आपकी हेल्प करते हैं और मेरे दोस्त करते रहेंगे। आइए सुमन सर, तो एस के सुमन सर अब आपके बीच आ गए हैं, आप लोग सर का वेलकम करेंगे और यहां से सर आपको आपकी कहते हैं ना आपके फाइनल गेट तक, फाइनल द्वार तक सर पहुंचाएंगे। तीनों लोग एक साथ काम करते हैं, इससे क्या होता है कि तीनों लोगों को बहुत ज्यादा हरासमेंट ना हो, ठीक है, और आप लोग को भी मेरे दोस्त अच्छे से सारी चीजें प्रोवाइड हो, ठीक है, क्योंकि क्लास भी सुबह में रहता है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं मेरे साथियों, आज तो चूंकि आपका ये अस्सी क्वेश्चन का डिस्कशन है, कल जब आपके सामने हम लोग आएंगे तो मुझे लगता है कि कल से लगभग सौ क्वेश्चन रहेगा, है ना। सौ प्लस क्वेश्चन लेकर के मेरे दोस्त हम लोग कल से आएंगे, तो सौ प्लस क्वेश्चन आप लोग साढ़े नौ बजे ही जुड़ेंगे, ठीक है। Thank you very much. आगे अभी कंटिन्यू आप अपनी सेवा को मेरे दोस्त जारी रखेंगे और सर आगे आपको क्वेश्चन से रूबरू करवाएंगे। तो स्वागत है सर।
Thank you sir. चलिए भाई, सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत। चलिए सर ने यहाँ तक सेवा की है, अब अगली अगले क्वेश्चन तक क्वेश्चन से हम लोग सेवा करेंगे। तो सभी सभी लोग को नमस्कार। चलिए ठीक है, चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, सवाल पे ज्यादा बात नहीं करते हैं और सवाल को हम लोग देखने की कोशिश करते हैं, समझते हैं। सवाल की यहाँ पे बात करें तो यहाँ माध्यिका दिया हुआ है आपका 28.5। आप जानते हैं कि माध्यिका में जो फॉर्मूला होता है, आप जानते होंगे कि माध्यिका का जो फॉर्मूला होता है मेरे भाई, माध्यिका का जो फॉर्मूला होता है आप जानते हैं लोअर लिमिट प्लस एन बटा टू, एन बटा टू और minus cumulative frequency by F और इंटू एच। अब एक एक चीजों को हम लोग देखते हैं क्या क्या चीज दिया हुआ है, क्या क्या चीज दिया दिया हुआ है, इस चीजों को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, है ना, क्या क्या दिया हुआ है। वेलकम मेरे भाई। चलिए अब यहां से हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे संचयी बारंबारता निकालते हैं। तो संचयी बारंबारता अगर ये चार है तो यहाँ हो जाएगा चार प्लस एक्स और ये हो जाएगा आपका चौबीस प्लस एक्स और ये आपका देखिए ये चौबीस प्लस एक्स और फिर जुटेगा तो ये आ जाएगा आपका चालीस प्लस एक्स और ये इसमें जुड़ेगा तो ये आ जाएगा चालीस प्लस एक्स प्लस वाई और ये आपका जुड़ जाएगा तो ये पैंतालीस एक्स प्लस वाई। और यहाँ पे जो दे रखा है ये कुल कुल योगफल दे रखा है साठ, कुल योगफल साठ दिया हुआ है, एन बराबर दिया हुआ है साठ, लेकिन हमको चाहिए एन बटा टू, तो एन बटा टू चाहिए तो यहाँ पे आ जाएगा थर्टी, यहाँ पे आ जाएगा थर्टी। मतलब यहाँ पे एक बात समझेंगे कि एल के जगह पर, एल के जगह पर अब क्या होगा, लोअर लिमिट क्या होगा, इसके बारे में बात करते हैं। एक बात बताइएगा कि माध्यिका यहाँ पे कितना है, माध्यिका 28 पॉइंट, माध्यिका जो है है ना, माध्यिका यहाँ पे 28.5 है। जब माध्यिका 28.5 है तो माध्यिका कहाँ पे लाई कर रहा है, माध्यिका किस वर्ग के अंदर है, तो यहाँ पे देखिए माध्यिका इस अं, इसके अंदर है, माध्यिका इसके अंदर है, ठीक है। माध्यिका जब इसके अंदर है मेरे भाई, जब माध्यिका इसके अंदर है मतलब इसका मध्यम वर्ग जो हो जाएगा, मध्यम वर्ग जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ये, और इसी को हम बोलते हैं लोअर लिमिट। इसी को क्या बोलते हैं, लोअर लिमिट बोलते हैं। यहाँ पे आ गया आपका किसका, एन का मान आ गया, n by two, lower limit कितना आ गया, माध्यिका लाई कर रहा है यहाँ पे इस दोनों के बीच, तो इसका लोअर लिमिट आ गया ट्वेंटी, मतलब ये ट्वेंटी आ गया और प्लस अब माध्यिका दे रखा है ट्वेंटी एट पॉइंट कितना फाइव, ठीक है, ये बीस आ गया। अब एक बात बताएंगे कि एन बाई टू का मान कितना आया, थर्टी। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की अगर मैं बात करूं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो होते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो होते हैं मेरे भाई, इस जहां पे आपका जो लाई किया है उसके जस्ट वाले संचयी बारंबारता होते हैं, मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी उसके जस्ट पहले होते हैं। मतलब ये जो आपका जो बारंबारता है ये वाला है ना, इसके जस्ट पहले वाला क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होते हैं, जहां पे आपका बारंबारता होता है उसी के जस्ट पहले वाला क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होता है। ये आप अच्छे तरीके से जानते हैं, ये आप अच्छे तरीके से आप क्या करते हैं, जानते हैं मेरे भाई, क्लियर है। और इसका जो आपका जो ये वर्ग है, इसका जो फ्रीक्वेंसी है, इसका जो फ्रीक्वेंसी है वो x है, और यही आपका f के बराबर x होगा, बात समझे। और यहाँ h जो होगा, h मतलब इसकी जो अंतराल है, हाइट, हाइट आपका 10 होगा। तो यहां से आप सॉल्यूशंस करेंगे, यहां से आप सॉल्यूशंस करेंगे तो आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं कितना आंसर आता है। जब इधर ये आएगा तो 8.5 आएगा मेरे भाई। अब जब यहां से हम यहां से बटा 10 करेंगे, ये आ जाएगा आपका कितना, 26 बाई एक्स, ठीक है। अब जब यहां से हम x बराबर लिखते हैं तो ये आ जाएगा 260 और बटा 8.5 आ गया, 8.5 आ गया। तो यहां से अगर हम देखते हैं, अगर काटने की बात करते हैं तो आपका आ जाएगा, कितना आ जाएगा देख लो, आठ या चौबीस है ना, यहां से देख लीजिए पांच से काटते हैं, पॉइंट सेवन, पांच से इसको काटते हैं, पांच पचे पच्चीस, पांच दूनी दस, मतलब बावन पॉइंट वन पॉइंट सेवन, ये सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह तिया इक्यावन, अगर यहाँ पे पॉइंट हटाते हैं तो सत्रह तिया इक्यावन, मतलब सत्रह तिया इक्यावन आएगा दस, फिर जीरो लेंगे सौ आ जाएगा, सत्रह पचे पचासी आएगा, सत्रह पचे पचासी, एक ही चीज आपको दिख रहा है यहाँ पे एक्स का मान तीस पॉइंट फाइव एट आपका यही आंसर हो जाएगा, यही आंसर लगभग आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सभी का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे माध्यिका का, तो यही फॉर्मूला आपका होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि जब किसी अनुक्रम के पद के किसी नियम के तहत लिखे जाते हैं उसे डेस्क कहते हैं, श्रेणी कहते हैं। जैसे बात करें कि किसी भी नियम के तरीके से, जिससे एक दो तीन चार डॉट डॉट, मतलब एक के अंतराल पे लिख रहे हैं, हो सकता है कि ये दो के अंतराल पे, मतलब कि दो दो के अंतराल पे लिख रहे हैं, मतलब इसको जिस अनुक्रम में अगर लिखा जाए, जिस अनुक्रम में लिखा जाए तो उसको हम लोग श्रेणी बोलते हैं, श्रेणी बोलते हैं, ठीक है, सीरीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीरीज। मतलब यहाँ पे एक एक का अंतर है, हो सकता है कि इस तरीके से इसको लिखा जाए, मतलब दो दो का अंतराल, तीन तीन का अंतराल पे, मतलब कुछ ऐसा लिखे जो सीरीज में आ जाए, है ना, अनुक्रम में लिखा जाए, तो उसको हम लोग बोलते हैं सीरीज, श्रेणी बोलते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। कह रहा है कि एक त्रिभुज एबीसी है मेरे भाई, एक एक त्रिभुज है एबीसी है, ए बी सी, एबीसी है, और एबीसी यहां पे बोल रखा है दोनों आपका त्रिभुज का एबी और एसी दोनों बराबर है, और बी ए सी ये दे रखा है आपका 40, ठीक है। तो बोला कि बी का बाह्य कोण क्या होगा, तो बी की बाह्य कोण की अगर बात करते हैं तो बी की बाह्य कोण की बात अगर करते हैं तो इसलिए कितना एंगल होगा। एक बात बताएंगे, आप जानते हैं कभी दो भुजा अगर बराबर होता है, ये समद्विबाहु त्रिभुज होता है, और ये एंगल और ये एंगल भी आपका क्या हो जाएगा बराबर। ये अगर 40 है, ये 40 है, तो ये दोनों मिलकर आपका हो जाएगा कितना 140, मतलब ये भी 70 और ये भी 70, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है 180 डिग्री होता है। जब ये 40 है और ये भुजा और भुजा बराबर है, ये दोनों भुजा बराबर है, तो इसके जो इसके जो संगत एंगल होंगे वो भी बराबर होंगे, कोरस्पॉन्डिंग एंगल भी होंगे वो बराबर होंगे। तो यहाँ 70 यहाँ 70, तो बताएंगे ये दोनों मिलकर 180 डिग्री होता है, ये दोनों मिलकर 180 डिग्री होता है। जहां पे बोला ये 70 है तो ये कितना होगा 110 हो जाएगा, मतलब C is the right answer, C इसका सही आंसर आएगा। सभी लोग का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया मेरे भाई, शाबाश मेरे भाई, मेरे शेर शेरनी, शाबाश सभी को। चलिए अगले सवाल की बात करते हैं। यहाँ पे समांतर श्रेणी की बात करें तो समांतर श्रेणी की बात करें तो ये 72 कितने लोगों का आंसर आ चुका है बताएंगे, 72, और ये डॉट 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 इसको शून्य तक आने के लिए कितना तक लिए, शून्य तक आने के लिए कितने पद होंगे इसके बारे में बता रहा है। तो ए बराबर यहां पे देखिए कितना है 72, D बराबर यहाँ पे कितना है भाई, d बराबर यहाँ कितना है, देखिए यहाँ पे अंतर कितना हो रहा है, इससे घटाएंगे तो माइनस सिक्स का हो रहा है, माइनस सिक्स हो रहा है ना, देखिए छह घट रहा है तो माइनस सिक्स हो गया, एन नहीं है तो टी एन बराबर होता है a plus n minus one into d, ठीक है, ये होता है इसका मान। क्लियर है मेरे भाई, बोलो। हाँ सभी का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत बढ़िया। अब देखिए यहाँ पे एन, एन क्या है, एन बोला है जीरो है, मतलब एन यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे टी एन जो है लास्ट को क्या जीरो है। अब ए का मान कितना है, सेवेंटी टू है। अब देखिए एन नहीं पता है तो एन माइनस वन यहाँ पे कर लिए, डी आपका कितना है, डी आपका माइनस सिक्स है, तो आप गुणा कर देंगे यहाँ पे, इधर आएगा माइनस सेवेंटी टू है ना, या तो एक काम करते रुक जाइए, जीरो, ये सेवेंटी टू आया और यहाँ पे माइनस गुणा होगा, माइनस एन के साथ गुणा होगा तो सिक्स एन होगा, माइनस माइनस प्लस सिक्स हो जाएगा, ठीक है, ये इधर आएगा तो सिक्स एन हो जाएगा और यहाँ पे ये आ जाएगा अठहत्तर, ठीक है। हम्म, यहाँ पे गलती की है देख लो, माइनस माइनस प्लस और यहाँ पे आपका माइनस एन आ गया, सॉरी अंतर यहाँ पे नौ का है, अंतर यहाँ पे नौ का है, यहाँ भी नौ का है, यहाँ भी नौ का है और यहाँ भी नौ का है, ठीक है। तो यहाँ से ये नाइन एन आएगा और बहत्तर और नौ हो जाएगा इक्यासी, तो ये कट गया तो एन का मान आ गया नौ, मतलब ये जो होगा वो कौन पद होगा जीरो होने के लिए, तो नौवां पद होगा जीरो होने के लिए, हाँ माइनस नौ होगा, हाँ माइनस नौ होगा मेरे भाई, गलती से यहाँ पे सिक्स लिखा गया, ठीक है, बात समझे। तो यहाँ पे आंसर आ गया आपका नाइन टर्म आ गया, ये नाइन टर्म आ गया, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। यहाँ ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हैं, अगर यहाँ पे नहीं बनाना चाहते हैं तो यहाँ जीरो से स्टार्ट करेंगे, फिर नौ आएंगे, है ना, इसी तरीके से बढ़ते जाएंगे, अट्ठारह, इसी तरीके से अट्ठारह हो गया आपका, सत्ताईस हो गया, छत्तीस हो गया, है ना, ये आपका कितना आ गया पैंतालीस आ गया, उसके बाद चौवन आ गया, उसके बाद तिरसठ आ गया, उसके बाद बहत्तर आ गया। तो यहाँ से देखा जाए तो चार और यहाँ पे टोटल कितना पद आ गया, नौवां पद आ गया, मतलब ये नौवां पद जीरो होगा। ऐसे भी आप कर सकते थे, बिना फॉर्मूला के भी आप कर सकते थे, छोटा सा था सवाल तो आप बिना फॉर्मूला के भी क्वेश्चंस कर सकते थे, ठीक है। यहाँ पे जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से बढ़ते जाएंगे और कहाँ सेवेंटी टू तक जाएंगे, तो आप ऐसे भी आंसर को सॉल्व कर सकते थे, ऐसे भी इतना करने की कोई जरूरत भी नहीं थी, लेकिन जो आपका तरीका था वो मैंने बता दिया, लेकिन आप ऐसे भी सवाल को बना सकते थे। आप जोड़ेंगे तो ये टोटल आ जाएगा कितना, नौवां पद पे एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौवां, नौवां पद पे जीरो होगा, ठीक है। आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे। क्या क्लियर है मेरे भाई? हाँ, सभी का आंसर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत होगा? तो शांत होने के लिए आप जानते होंगे, शांत होने के लिए बहुत आप जानते होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जानते होंगे शांत होने के लिए कि अगर यहाँ पे, यहाँ पे P बाई क्यू है, अगर मान लेते हैं ये P बाई क्यू है, पी बाई क्यू है, तो ये वाला टर्म जो होना चाहिए दो पर पावर एम इंटू पांच पर पावर एन या दो पर पावर एम या पांच पर पावर एन होना चाहिए, तभी शांत होगा। इसके अलावा कोई भी अगर संख्या होगा तो वो अशांत होगा। जैसे हम बात करें कि बात करें कि यहाँ पे अगर ये दिया हुआ है, अगर हम बात करें यहाँ से ये दिया हुआ आपका <clears throat> 14 दिया हुआ है, तो ये 14 दिया हुआ है तो 14 में आपका क्या है, टू और सेवन है, तो टू और सेवन है मतलब दो के साथ सेवन आ गया, दो के साथ जैसे ही सेवन आ गया मतलब ये जो होगा वो क्या होगा, अशांत होगा। ये क्या होगा, अशांत होगा। तो अगर शांत की बात करें तो यहाँ पे मान लेते हैं कि दिया हुआ आपका, दिया हुआ आपका 800 दिया हुआ है, तो 800 में क्या आएगा, दो आएगा और क्या आएगा, पांच ही आएगा, तो दो और पांच आएगा, मतलब ये जो होगा आपका फ्रैक्शन क्या होगा, शांत होगा। तो यहां से देखिए इक्यासी, दो और पांच नहीं है मतलब अशांत होगा, ये देखिए अशांत होगा। और ये भी देखिए यहां से आ जाता है पांच और तीन, पंद्रह और तीन आ जाता है, पंद्रह तिया पैंतालीस, मतलब यहां पे आ जाएगा नौ पर पावर दो और पांच, तो नौ पर पावर दो, पांच के साथ नौ पर पावर दो आ गया, तो ये भी अशांत होगा, मतलब ई इसका सही आंसर होगा। शांत होने के लिए ध्यान रखना कि दो पर पावर पांच इंटू पांच पर पावर एन या दो पर पावर एम या पांच पर पावर एन होगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं होनी चाहिए, है ना, इसके अलावा कुछ भी नहीं होने चाहिए। तो ई इसका सही उत्तर आ गया, ठीक है, ई इसका सही उत्तर आ गया, आ गया। बहुत बढ़िया मेरे भाई, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। बोला गया है कि ये समांतर श्रेणी में है, समांतर श्रेणी मतलब कि दोनों के बीच का अंतर समान होना चाहिए, दोनों के बीच का अंतर समान होना चाहिए। कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होगा, फटाक से बताएंगे। देखिए यहां पे दोनों का अंतर कितना है, डी है। अब यहां पे दोनों का अंतर क्या है, इसमें से इसको घटाएंगे ए एक कट जाएगा, तो यहां भी देखिए डी है, मतलब सब में अंतर डी डी आ रहा है, मतलब ये समांतर श्रेणी होगा। देखिए अंतर अगर समान आ गया तो हम कहेंगे ये समांतर श्रेणी में है, ठीक है। अब यहां पे दोनों को हम घटाते हैं, तो दोनों को जब हम घटाते हैं देखेंगे यहाँ पे आठ को लिखेंगे दो पर, आठ को लिखेंगे, आठ को हम क्या लिख सकते हैं, टू रूट टू और माइनस टू। तो यहां से देखा गया कि रूट टू का यहां पे आया डिफरेंस रूट टू, इसमें से अगर इसको घटाते हैं तो यहां से देखिए अट्ठारह रूट आठ, आठ को हम लिख सकते हैं टू रूट टू और इसको लिख सकते हैं थ्री रूट टू, इसको भी घटाएंगे तो देखा गया कि रूट टू आ रहा है, मतलब इसमें से घटाएं तो ये भी रूट टू आया और इसमें से घटाएं ये भी रूट टू आया, मतलब ये भी अंतर डिफरेंस समान आ रहा है, ये भी डिफरेंस आपका समान आ रहा है। मतलब इस बात को भी आप समझ पाए कि ये भी डिफरेंस आपके आगे तक जाएंगे, समान जाएंगे। अब यहां से एक बात समझेंगे, यहां से इसको जब घटाएंगे तीन दूनी छह और यहां पे अगर यहां पे तीन दूनी छह, तीन में से एक जाएगा तो यहां पे आ जाएगा आपका माइनस वन बाई सिक्स आ गया, ये दोनों में अंतर। यहां भी अगर छह करेंगे, छह करेंगे तो यहां आ जाएगा आपका छह में से एक तीन।
तीन दूनी छह, यहाँ भी आपका देखिए ये दोनों का भी अंतर आ गया माइनस वन बाई सिक्स, ये भी आ गया, मतलब यहाँ भी कहेंगे कि ये भी समांतर श्रेणी में है, दोनों समान, तीनों आपका समांतर श्रेणी में, इसलिए इसको हम कह सकते हैं उपयुक्त में से एक से अधिक आंसर आ जाएगा। सभी का आंसर सी नहीं होगा मेरे भाई, success point coaching centre C नहीं होगा, D is the right answer. आप प्रवीण कुमार यादव ई नहीं होगा, तीनों ऑप्शन और समांतर श्रेणी में नहीं है, और ठीक है ठीक है ठीक है, समांतर श्रेणी में नहीं है, ये सारे जो है वो किसमें है, ये सारे जो है समांतर श्रेणी में है, लेकिन पूछा है यहाँ पे समांतर श्रेणी में नहीं है, मतलब ई इसका सही उत्तर होगा। हाँ ई इसका सही उत्तर होगा। हाँ ठीक है ठीक, हाँ नहीं पूछा है, ठीक है, ई इसका राइट आंसर होगा। अगर पूछता कौन है तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, ए बी सी तीनों है, मतलब डी आंसर हो जाता है। ठीक है, वहां जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है तो थोड़ा सा ध्यान देंगे, है ना, सही बनाने के बाद भी आप गलत टिक आउट कर देंगे तो थोड़ा सा ध्यान देंगे वहां पे। जैसे हमसे भी गलती हुआ कि हम यहाँ पे डी मार दिए, ठीक है, आपका कमेंट देखे तो हमको पता चला कि यहाँ पे पूछा नहीं है तो नहीं है मतलब ई आंसर आएगा, ठीक ना। थोड़ा सा इस पर गौर करेंगे और देखेंगे। यहां बोला गया है कि एक रेखा दो बिंदुओं थ्री टू फोर, दो बिंदुओं थ्री फाइव और फाइव फोर से होकर गुजरती है, उस रेखा का ढलान या प्रवणता स्लोप, जिसको बोलते हैं स्लोप। स्लोप का फॉर्मूला होता है, आप जानते होंगे स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है। स्लोप का फॉर्मूला होता है, आप जानते हैं कि tan theta, tan theta y two minus y one और x two minus x one होता है। ये आपका क्या है मेरे भाई, एक्स वन और ये वाई वन, और ये क्या है एक्स टू, ये वाई टू है। तो वाई टू में से आप क्या घटाएंगे, वाई टू में से वाई वन घटाएंगे, पांच में से चार चल गया, पांच माइनस चार करेंगे और यहां से भी देखेंगे चार में से तीन गया तो फोर माइनस थ्री करेंगे तो ये भी आंसर आ गया यहाँ पे वन, और टेन थीटा यहाँ पे आ गया इतना। तो थीटा बराबर हम क्या रखें जो आ जाएगा वन, तो 45 रखेंगे, इसका मतलब स्लोप आ गया 45 डिग्री, इसका स्लोप आ गया 45 डिग्री। सभी लोग का आंसर आ रहा है मेरे भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत अच्छी बात है, सभी का आंसर आ रहा है, सभी मेरे भाइयों और दोस्तों का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। करें यदि 20 सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को 4 सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे घनों में विभाजित किया जाता है तो इस प्रकार निर्मित छोटे घनों की कुल संख्या कितनी होगी। तो ध्यान रखिएगा, कुल संख्या की अगर बात करें तो देखिए आराम से, कुल संख्या की अगर बात करें तो बड़े घन का आयतन है ना, वॉल्यूम ऑफ लार्जेस्ट क्यूब बटा वॉल्यूम ऑफ स्मॉलेस्ट क्यूब, मतलब छोटे घन का आयतन।
तो छोटे घन के बड़े घन की आयतन की अगर बात करेंगे, बड़ा घन का आयतन हो जाएगा, देखिए यहाँ पे दिया हुआ भुजा दिया हुआ बीस, तो बीस बीस एक क्यू होता है, बीस क्यू, और ये आ गया आपका छोटे घन का चार क्यू, चार क्यू। बड़े घन वाले में छोटा वाला टुकड़ा दे देंगे, छोटा वाला टुकड़े से अगर डिवाइड कर देंगे, छोटे वाले टुकड़े के घन घन से डिवाइड कर देंगे तो आयतन से डिवाइड कर देंगे तो संख्या पता चल जाएगा। यहां से ये पांच बार में, यहां से ये पांच बार में, और यहां से ये पांच बार में, मतलब 125 आ गया आंसर। मतलब कितने संख्या बनेंगे, 125 संख्या बनेंगे। बहुत बढ़िया मेरे भाई, 125 बनेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ 125 बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं। करेक्ट, किसी बहुपद की घात होती है, बहुपद की घात तभी होगी जब वो पूर्णांक संख्या में होगा। जैसे हम बहुपद की घात बोलते हैं ये पावर टू, या बहुपद की घात हम बोलते हैं पावर थ्री, या बहुपद की घात बोलते हैं एक। हम ऐसा कभी नहीं बोलते हैं कि बहुपद की घात माइनस ये वन बाई टू होगा, ये आपके पूर्ण संख्या में ये बहुपद की घात नहीं हो सकती। तो बहुपद की घात पूर्ण संख्या में होता है, ठीक है, पूर्ण संख्या में होता है। तो आंसर हो गया क्या, सी इसका राइट आंसर आएगा। बहुत बढ़िया, सभी लोग का आंसर आ रहा है, बहुत अच्छी बात है मेरे भाई, मेरे प्यारे भाई। देखिए अब यहां पे बोला है कि दो, यदि दो चर में, दो चर में दो रेखीय समीकरणों को हल एक प्रतिच्छेद रेखाएं हैं तो हल, देखिए मान लेते हैं कि ये समझिएगा, ये आपके, ये आपका A one X plus B one Y और ये C one equal to zero है, और एक रेखा आपका यहां पे दे रखा है, एक ए रेखा दिया हुआ है ये वाला। जब ये दिया हुआ है तो जब देखिए दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद एक बिंदु पे कर रहा है, प्रतिच्छेद एक बिंदु पे कर रहा है, मतलब इसका हल जो होगा, इसका जो हल होगा ये सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक हल होगा, सिर्फ और सिर्फ एक हल होगा, है ना, एक हल होगा। इसी को हम लोग बोलते हैं अद्वितीय हल बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं अद्वितीय हल बोलते हैं, है ना। और इसी को हम लोग लिखते हैं, कैसे पहचानेंगे, ए बाई टू, इस तरीके से इसको पहचानते हैं प्रतिच्छेदी वाले को, ठीक है। इसको अद्वितीय भी हल बोलते हैं, इसको अनूठा भी बोलते हैं, ठीक है। कभी कभी सुनेंगे इसको अवरोधी भी बोलते हैं, ठीक है, अवरोधी भी बोलते हैं, है ना। कभी कभी इसको संगत भी बोलते हैं, ठीक है, और भी कुछ बोलते हैं। मतलब इसको हम लोग नो हल, मतलब कि सिर्फ यूनिक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं यूनिक हल भी बोलते हैं, यूनिक सॉल्यूशन भी बोलते हैं। तो इतनी चीजों को हम लोग बोलते हैं सिर्फ एक हल की बात अगर करें तो ये इसका हम कैसे पहचानेंगे, A one by B, A one by A two does not equal to B one by B two होगा तो वो होंगे क्या कहेंगे, एक सिर्फ और सिर्फ एक हल होंगे, सिर्फ और सिर्फ क्या होंगे, एक हल होंगे, ठीक है।
हाँ हाँ यूनिक सॉल्यूशंस, ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा क्या, ए इसका सही उत्तर आएगा, ए इसका क्या हो जाएगा मेरे भाई, सही उत्तर आ जाएगा, ठीक है। हाँ हली हलों की संख्या एक हो जाएगा, ठीक। इतने चीजों को हम लोग बोलते हैं। यहाँ पे हिंदी में, हिंदी में देखिए इतना चीजों को बोलते हैं। हिंदी में ए सिर्फ एक हल, एक हल, अद्वितीय, अनूठा, अवरोधी, अवरोधी भी पूछता है, याद रखना, अवरोधी भी, संगत भी बोलते हैं, कंसिस्टेंट इसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कंसिस्टेंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। हाँ ओनली वन सॉल्यूशंस होंगे, ओनली वन सॉल्यूशंस, ठीक है। अगर एक चीज बताइएगा, थोड़ा सा आप कमेंट करेंगे, थोड़ा सा आप कमेंट करेंगे, थोड़ा और इसका डिटेल ले जाते हैं। अगर यहां पे अगर बात करें कि लाइन समानांतर हो, लाइन अगर समानांतर हो, समांतर रेखा हो, तो बताएंगे सॉल्यूशन क्या होगा। समांतर रेखा अगर होगी तो इसकी सॉल्यूशन को हम क्या पता करेंगे। समांतर रेखा होगा तो क्या सॉल्यूशंस होगा, अनेक सॉल्यूशंस होगा, क्या होगा इसका, नो सॉल्यूशंस होंगे, इसका क्या होंगे, नो सॉल्यूशंस होंगे। और ए वन ए टू और इसका होता है बी वन बी टू और इसका does not C one C two होता है, ये आपका होता है। और इसको नो सॉल्यूशंस होते हैं, नो सॉल्यूशंस होते हैं। और इसी को बोलते हैं असंगत भी बोलते हैं, असंगत भी बोलते हैं, इसी को हम लोग विरोधी भी बोलते हैं, ठीक है, विरोधी भी बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। बोला गया है यहाँ पे केशव और Surjit Thomas two is to three is to four के अनुपात में निवेश करके व्यापार शुरू किया। Two is to three is to four Keshav, Surjit और थॉमस, ठीक है, निवेश किया। ये आपका क्या था, पूंजी था। उसके बाद क्या बोला गया है कि इसकी निवेश की अवधि दिया हुआ है, इसकी निवेश की अवधि पूंजी, हम जानते हैं कि जो लाभांश होता है, है ना, लाभांश जो होता है वो क्या होता है, पूंजी गुना समय होता है, पूंजी गुना समय होता है। तो अगर हम यहां पे समय गुना कर दें, यहां समय भी गुना कर दें, यहां समय भी गुना कर दें, तो यहां पे समय गुना कर दें तो पूंजी इंटू समय ये आ जाएगा, लाभांश का रेशियो आ जाएगा, ये लाभांश का रेशियो आ जाएगा। अब एक बात समझेंगे तो ये आ गया पांच दूनी दस और ये आ गया छह अठारह और नौ पचे पैंतालीस आ गया, ये आपका यहाँ पे आ गया, ठीक है, ठीक है, पांच छह नौ, ठीक है, दो तीन चार, ठीक। अब यहां पे देखिएगा, कह रहा कि लाभ, लाभ का 20 परसेंट रख कार्यालय के किराए और रख रखाव पर खर्च किया। जितना टोटल लाभ हुआ था, है ना, जितना टोटल ठीक है ठीक है मेरे भाई, स्पीड ही चलेंगे, थोड़ा सा मेंटेन करके चलना पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर बात करें कि 20 परसेंट कार्यालय के किराया और रखरखाव पर खर्च करता है तो शेष लाभ आपस में बांटा जाता है। यदि केशव और सुरजीत के अंतर जो है, केशव और सुरजीत का अंतर दे रखा है बहत्तर सौ चौसठ दे रखा है, यहाँ पे केशव और सुरजीत का अंतर देखा गया तो यहाँ पे आठ आया। हमको निकालना है टोटल, तो टोटल की अगर बात करें तो यहाँ पे आ जाएगा आपका पंद्रह साठ और साठ पांच आठ पांच तेरह के तीन और चार एक पांच पांच एक छह छह एक सात, ये आया सेवेंटी थ्री। ठीक है, ये कितना आएगा? सेवेंटी थ्री आ जाएगा। कोई बात यहाँ पे दिक्कत है यहाँ पे? तो यहां से हम लोग देखेंगे टू इस टू थ्री अठारह नौ चौक छत्तीस, गलती किए हैं, देखिए यहाँ पे कटेगा, नौ चौक छत्तीस नौ पच्चीस पैंतालीस लिख दिए थे, यहाँ पे आ जाएगा नाइन, यहाँ पे आ जाएगा आपका पाँच नौ और ये आ जाएगा अट्ठारह। ठीक है, ये दोनों का अंतर दे रखा है आपका बहत्तर सौ चौसठ, चार का अंतर दे रखा है, टोटल निकालना है अठारह दस अट्ठाईस और अट्ठाईस और पांच आपको निकालना है, आ, ये आ जाएगा आपका टोटल बत्तीस। तो ये आपका जो बत्तीस आया कब का, ये बीस, ये बीस परसेंट, बीस परसेंट रख रखाव के लिए रख लिया था, तो ये टोटल जो है, ये जो टोटल धन बांटा गया है ये 80 परसेंट के बराबर, टोटल 100 परसेंट था, तो ये 20 परसेंट क्या हुआ, 20 परसेंट रख रखाव के लिए रख लिया, तो ये अपना आपका टोटल 100, टोटल 80 परसेंट के बराबर था। निकालना है 100 परसेंट क्या होगा, टोटल 100 परसेंट क्या होगा, ये 80 परसेंट के बराबर है, 100 परसेंट निकालना है, तो ये सॉल्व कर देंगे तो आराम से निकल जाएगा, ये कट जाएगा इस तरीके से। ठीक है, ये आठ चौक बत्तीस, आठ से आठ कट जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका कितना, बहत्तर, ये 640, ए इसका सही उत्तर आएगा। ठीक है, ए इसका क्या आएगा, सही उत्तर आएगा। आपका गलत है राहुल राज, प्रवीण कुमार यादव 5311 कहां से लाए आप? ठीक है, ये जो है 20 परसेंट रख रखा बांट लिया, तो ये टोटल 80 परसेंट के बराबर है, तो 80 परसेंट उसको 100 परसेंट निकालना है तो 100 गुना कर देंगे। क्लियर है? चलिए आगे, कह रहा है कि परीक्षा में सही उत्तर पर तीन अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर पर दंड स्वरूप एक अंक काट लिए जाते हैं, तो एक विद्यार्थी छिहत्तर प्रश्न हल किए जाते हैं और उसे एक सौ चौवालीस अंक मिले, तो उस विद्यार्थी को कितने प्रश्न सही हुए? याद रखिए, देखिए शॉर्टकट इसका बता रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। सही प्रश्न की अगर बारे में बात किया गया, ध्यान रखेंगे, सही प्रश्न की बात किया गया तो मान लेंगे, सही प्रश्न की अगर बात किया गया तो मान लेंगे वो 76 जो 76 32 आपका देखिए 32 टोटल जोड़कर देखिए, टोटल जोड़कर आपका ये 32 आया, ठीक है।
अब एक बार ये मान लेंगे 76 टोटल जो सही बनाया है वो 76 सही पूछा तो मान लेंगे वो गलत जो बनाया वो टोटल क्वेश्चन ही गलत बनाया, मान लेंगे। अगर सही निकालना है तो मान लेंगे कि 76 आप गलत बनाया है तो 76 मतलब माइनस सेवन है ना, माइनस सेवन, और यहाँ पे जो बनाया है वो 144 बनाया। तो ये दोनों का अंतर मुझे चाहिए, ये दोनों का क्या चाहिए, अंतर चाहिए। तो ये दोनों का जब अंतर निकालेंगे तो ये दोनों का जब अंतर आएगा तो अंतर मतलब ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है, तो ये जुट जाएगा छह चार दस, सात चार ग्यारह, ग्यारह एक बारह, और यहाँ पे ये आ गया 220। ठीक है, अब यहाँ पे सही पर तीन अंक देते हैं और गलत पर माइनस वन काट लेते हैं। अब ये दोनों के बीच का अंतर कितना आएगा, तो यहाँ पे दोनों के बीच का अंतर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है चार का, तो यहाँ से इसको कट करेंगे तो ये आ जाएगा पचपन, मतलब ये सही आंसर आ जाएगा पचपन, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ए इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर आ जाएगा, ये समझ लेना। ठीक है, बात समझे कि नहीं, ये सही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, पचपन। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। करें उस बिंदु का निर्देश, निर्देश, निर्देशांक ज्ञात करें जो बिंदुओं माइनस वन सात और ये, ठीक, यहां पे बोला गया है ये एक बिंदु है और ये दिया हुआ माइनस वन और ये सेवन, बहुत बार ये सवाल आ चुका है इस टाइप के। मिलाने वाली रेखाखंड यहां पे दिया हुआ है, ये टू रेशियो आपके कितना है थ्री, और इसका निकालना है एक्स और वाई कोऑर्डिनेट निकालना है, तो आराम से निकाल सकते हैं, ध्यान रखना। एक्स बराबर निकालेंगे, एक्स बराबर क्या करेंगे, यहां पे देखिए दो, ये दो है रेशियो में, दो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा एक्स टू के साथ, तो चार दूनी आठ, दो इसके साथ होगा चार दूनी आठ, और फिर तीन इसके साथ होगा तो तीन माइनस तीन हो जाएगा, तो ये माइनस तीन हो जाएगा, और बटा दो और तीन कितना आ जाएगा पांच। ठीक है, अगर y की मैं बात करूं, y का निर्देशांक निकालना है तो याद रखना कि दो y2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तीन दूनी छह और तीन इसके y1 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे सात या इक्कीस, ये आ जाएगा आपका, और बटा पांच आ जाएगा। तो यहां से अगर देखा गया तो पांच बटा पांच ये कैंसिल हो गया, आपका वन आ गया, और यहां पे देखा गया तो पंद्रह बटा पांच ये तीन आ गया। मतलब x और y का जो निर्देशांक होगा वो हो जाएगा वन और थ्री हो जाएगा, वन और थ्री मतलब बी इसका राइट आंसर आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, ठीक है मेरे भाई, हाँ बहुत बढ़िया आ गया, बहुत अच्छी बात। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। कह रहा है कि एक थैले में पांच लाल और कुछ नीले गेंदे हैं, तो मान लेते हैं कि इसका ब्लू जो गेंद है जो ब्लू गेंद है वो एक्स है, है ना, ब्लू गेंद है वो एक्स है और रेड वाला आपका यहाँ पे पांच दिया हुआ है। तो एक बात समझेंगे, यदि नीली गेंदों की निकालने की प्रायिकता, अगर नीली गेंदों की प्रायिकता निकालेंगे तो टोटल गेंद आपका पांच प्लस आ गया। नीली गेंदों की अगर प्रायिकता निकालेंगे तो यहां पे देखेंगे क्या करेंगे, नीली गेंद एक्स था और तो एक्स था, एक्स निकालेंगे और किससे, टोटल संख्या था पांच प्लस एक्स, ठीक है। लाल गेंदों की निकालने की प्रायिकता, लाल गेंदों की अगर निकालेंगे तो लाल गेंद कितना निकल सकता है, पांच निकल सकता है, और किससे, पांच प्लस एक्स से, और इससे दुगना है इसकी प्रायिकता, है ना, इसके इसका दुगना है इससे प्रायिकता, ब्लू वाले के प्रायिकता, ठीक है, ब्लू वाला प्रायिकता रेड के प्रायिकता से दुगना है, तो ये आपका कट गया, तो x बराबर आ गया कितना, दस, इसका सही उत्तर आएगा, ए इसका राइट आंसर आएगा, ए इसका राइट आंसर आएगा मेरे भाई, सभी को समझ में आना चाहिए, क्लियर है, ये आ गया होगा आंसर सबको। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे डी और ई क्रमशः ए बी और ए सी पे, चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, दीजिएगा ध्यान, यहां से, यहां पे दिया हुआ कि ए और बी और सी, यहां पे ए बी और ए सी भुजा पर स्थित बिंदु है डी और ई, इसको मिला दिए। एडी जो है आपका टू है और बीडी आपका जो है वो तीन है और ये बीसी दिया हुआ है साढ़े सात, तो बीसी ये दोनों समानांतर है, तो हम कहेंगे डीई की लंबाई क्या होगी, मतलब इसकी लंबाई पूछ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये एंगल और ये एंगल दोनों बराबर होगा, ये भी एंगल क्रॉस्पोंडिंग एंगल से ये भी बराबर होगा और ये दोनों त्रिभुज के लिए कॉमन होगा, तो हम कहेंगे कि ये दोनों त्रिभुज आपका समरूप हो गया, त्रिभुज ए डी ई समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी। जब समरूप हो गया तो हम कह सकते हैं यहाँ पे, हम कह सकते हैं कि ए डी बटा ए बी, हम कह सकते हैं यहां से डी ई बटा बी सी, तो यहां से ए डी की बात करेंगे दो और ए बी की बात करें तीन दो पांच, डी की बात करेंगे पता नहीं डी कितना है, डी तो निकालना है, और बी सी यहां पे करेंगे साढ़े सात, ये आ गया कट जाएगा 1.5, ये इधर गुना होगा तो तीन, ये डी ई का मान हो जाएगा कितना, three is the right answer, B इसका सही उत्तर आएगा, ठीक है, बी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, ठीक है। बैडमिंटन खेलने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले शटल कॉर्क के आकार को संयोजन के रूप में क्या कहते हैं? आप जानते हैं बैडमिंटन खेल खेले होंगे तो आप जानते होंगे इसको इस तरीके से होता है, है ना, इस तरीके से होता है। तो ये आपका अर्धगोला हो गया, ये आपका अर्धगोला हो गया, और ये आपका जो हो गया छिन्नक हो गया, शंकु का छिन्नक हो गया, है ना, तो ये छिन्नक हो गया, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा एक शंकु का छिन्नक और अर्धगोला, ए इसका सही उत्तर आ जाएगा, ए इसका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है, ए इसका क्या आ जाएगा, सही उत्तर आ जाएगा। सभी लोग का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। यहां बोला गया है समीकरण ये दिया हुआ है और ये दिया हुआ, अनगिनत हल होंगे, अनगिनत हल में कॉन्सेप्ट आपका काम करेगा सी, ठीक है, सी इसको बोलते हैं, अनगिनत हल को हम लोग क्या बोलते हैं, सी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे अनेकों सॉल्यूशंस होंगे, अनेकों सॉल्यूशंस होंगे, है ना, ये आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर होगा। एक व्यक्ति ने किसी कंपनी से 25 वाले शेयर खरीदे और कंपनी से 9% का लाभांश देती है। देखिए 25 रुपया में खरीदा और इसको 9% का लाभांश मतलब उसको छूट दिया, लाभांश दिया 9%, जितना इसका मूल्य था, जितना इसका मूल्य था उतना ही उस व्यक्ति ने एक रुपया जो लागत मूल्य था उसका 10% वो आय कमा प्राप्त किया, इसका 10% प्राप्त किया, इसका 10% प्राप्त किया। मतलब इसका जो लाभांश था, इसका जो लाभांश जितना था, ये, ये जो कमाया है वो लागत मूल्य का 10% कमाया, मतलब ये इसका जो मूल्य होगा, इसका जो मूल्य होगा, दोनों मूल्य बराबर होगा। तो यहां से आप निकाल देंगे, ये खत्म हो गया, तो यहां से x का मान आ जाएगा 225 बटा 10, मतलब आ गया 22.5 is the right answer, 22.5 is the right answer. सभी का ए ए ए ए आ रहा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्स एक्स का समीकरण, एक्स एक्स का समीकरण क्या होगा, y इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। एक्स एक्स का समीकरण अगर की बात करें, मतलब ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो इसी पर रहना चाहिए, मतलब ना तो ऊपर ना तो नीचे, मतलब इसी पर समीकरण रहना चाहिए, इसी लाइन पे समीकरण रहना चाहिए। तो ये लाइन पे समीकरण रहेगा, इसका मतलब y क्या रखना पड़ेगा, जीरो, और x आप कुछ कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। Y क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ठीक है। एक तार की त्रिज्या एक तिहाई तक कम हो जाती है। अगर हम मान लेते हैं कि तार है और ये तार है, इसका आर है दिया हुआ, इसका एच दिया हुआ है, ठीक है। इसके अगर इसकी अगर आयतन की बात करें तो इसका आयतन होता है पाई आर स्क्वायर इंटू एच। अब क्या बोला गया है कि इसकी त्रिज्या एक तिहाई तक कम कर दिया जाता है, तो जब इसकी त्रिज्या एक तिहाई तक कम कर दिया जाएगा, एक तिहाई मतलब आर बटा तीन और यहां भी आर बटा तीन, एक तिहाई तक कम कर दिया जाएगा, तो इसकी इसकी लंबाई जो है, आपको लंबाई कितना गुना हो जाएगा इसके बारे में बात करा है। ये अगर h है तो ये आपका h1 है, तो दोनों का आयतन बराबर होगा, क्योंकि यहां पे त्रिज्या को कम किया तो लेंथ को बढ़ाया, मतलब दोनों का वॉल्यूम सेम होगा। तो पाई से पाई कट गया, आर से आर कट गया, यहाँ तीन तिया नौ, ये नाइन एच आ गया और ये एच वन यही पूछ रहा था, तो कितना गुना है, नौ गुना है किसका, नौ गुना है लंबाई का, नौ गुना हो जाएगा लंबाई का, कितना गुना हो जाएगा, नाइन टाइम्स आपका मल्टीपल हो जाएगा, ये नाइन टाइम्स मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है, ये आंसर आ गया, ठीक है मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। एक वृत्त का स्पर्श रेखा को स्पर्श करने वाली त्रिज्या से कितने समकोण बनाई जा सकती है। एक सर्कल है और सर्कल पे कोई स्पर्श किया गया है और सेंटर से बताएंगे, सेंटर से एक ही समकोण बना सकते हैं, दूसरा कोई समकोण नहीं बनेगा। मतलब सेंटर से अगर कोई स्पर्श रेखा क्रॉस किया गया है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही समकोण बनेगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही समकोण बनेगा, अन्य कोई भी समकोण नहीं बनेगा, सिर्फ ओनली है ना वन राइट एंगल, ठीक है। तो ये एक ए इसका सही उत्तर आ जाएगा, ए इसका सही उत्तर आ जाएगा मेरे भाई, ठीक है। एक ही समीकरण बनेगा, ओनली राइट, हाँ ओनली वन राइट एंगल बनेंगे, ठीक है। हाँ चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। करा पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के किसी बिंदु P पर एक स्पर्श रेखा है। देखिए यहां पे ये पांच सेंटीमीटर है, वो है यहां पे, और वृत्त के किसी बिंदु, वृत्त के किसी बिंदु पर पर की स्पर्श रेखा, ठीक है, इसको मान लेते हैं इस तरीके से दिया हुआ स्पर्श रेखा, ठीक है, ये Q तक दिया हुआ पी क्यू, वृत्त के केंद्र से होकर गुजरने वाली रेखा Q पर काटती है, मतलब यहां से गुजरने वाली रेखा कहां पे कट करेगी, Q पे कट करेगी, ठीक है। ये आगे आपका समकोण हो जाएगा, तो ये पांच और ये आपका दिया हुआ है ओ क्यू दिया हुआ है आपका कितना बारह, तो ये आंसर आ जाएगा कितना, ये नहीं कहिएगा पांच बारह तेरह होगा, क्योंकि ये कर्ण आपका तेरह दे रखा है, कर्ण ही दे तेरह दे रखा है, तो यहां पे आ जाएगा बारह का स्क्वायर और माइनस लंब का स्क्वायर करेंगे तो आधार निकल जाएगा, P और Q का निकल जाएगा। तो बारह बारह ही एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और पांच पचे पच्चीस कर देंगे, चौदह पच्चे यहाँ पे आ जाएगा आपका एक सौ उन्नीस आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा इतना ए, ठीक है, इतना आ जाएगा। ये आप गलती से नहीं कर देंगे कि पांच बारह हुआ तो तेरह देख लेंगे, पांच बारह तेरह हुआ बस डायरेक्ट मार देंगे। ये तेरह, ये बारह ही आपका क्या है, कर्ण है, यही बारह आपका क्या है, कर्ण है, ठीक है। हम्म ठीक, इधर हो गया, सर ने कर दिए थे, ये कौशलेंद्र सर ने ये सारे क्वेश्चन कर चुके थे।
चलिए यहां कह रहा है कि 20 मीटर ऊंची इमारत के शीर्ष से देखने पर एक मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और उसके अधस्थल की अवनमन कोण पर 30 डिग्री तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करें। यहां देखिए एक इमारत है, एक इमारत है और एक मीनार है, ठीक है। अब यहां इमारत के शीर्ष से इसके शीर्ष को देखा गया तो एंगल बनाया कितना, 60 डिग्री का, और इसके जो बेस है यहां से इसको बनाया तो ये देखा गया कितना, 30 बनाया, ठीक है। ये आपका मीनार है, ये कितना मीटर है, 20 मीटर है, ठीक है। ये पूरा लेंथ निकालना है तो आराम से निकाल लेंगे। देखिए रेशियो हम जानते हैं कि ये 30 है तो ये 30 अगर होगा तो ये 1 होगा और ये आपका रूट थ्री होगा, ये 60 होगा तो ये आपका रूट थ्री, ये 60 होगा तो ये रूट थ्री और ये 1 होगा, और ये दोनों पैरेलल है और बराबर होगा। जब हम एक ही लाइन को बोल रहे हैं, जब एक ही लाइन को हम कह रहे हैं, यहाँ पे एक ही लाइन को कह रहे हैं कि ये 1 है ये रूट थ्री, गलत बात है, तो ये दोनों को बराबर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे रूट थ्री करना पड़ेगा और यहाँ भी रेशियो है तो रूट थ्री करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा आपका 3, ये आ जाएगा आपका 3 यहां से यहां तक। ये 1 है तो यहां भी ये 1 होगा, मतलब 1 बराबर आपका कितना है 20, 1 बराबर कितना है 20। हमको निकालना ये टोटल हाइट निकालना है, टोटल हाइट निकालना है 3 1 4, मतलब 4 गुणा करेंगे तो ये 80 मीटर आंसर आएगा, 80 metre. C is the right answer, C इसका सही उत्तर आएगा, ठीक है, सी इसका सही उत्तर आएगा मेरे भाई। बहुत खूब, सभी का आंसर आ रहा है। कह कि निम्नलिखित में से कौन सी कथन सत्य है? प्रत्येक वास्तविक संख्या एक पूर्णांक होता है? नहीं, वास्तविक संख्या आपका पूर्णांक होता है और बिना पूर्णांक का भी होता है, डेसिमल में भी होता है, तो ये पूर्णांक। प्रत्येक सम्मिश्र संख्या को वास्तविक संख्या के रूप में व्यक्त किया जा सकता है? नहीं, सम्मिश्र संख्या जो होता है, सम्मिश्र संख्या जो होता है ये आपका वास्तविक और ये आपका वास्तविक और काल्पनिक दोनों होता है, ये वास्तविक और काल्पनिक दोनों होता है, ठीक है, बात समझिए, ये वास्तविक और काल्पनिक दोनों होता है। इस कारण से ये आपका प्रत्येक सम्मिश्र संख्या को वास्तविक रूप में नहीं, सम्मिश्र संख्या को दोनों रूप में लिखा सकते हैं, इसको कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नंबर करते हैं। प्रत्येक वास्तविक संख्या को सम्मिश्र संख्या के रूप में लिखा जा सकता है, हाँ, प्रत्येक वास्तविक संख्या को सम्मिश्र संख्या के रूप में लिखा जा सकता है, मतलब सी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, सी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है मेरे भाई, सही, सी इसका सही उत्तर होगा, ठीक ना।
अब यहाँ पे निकालना है आरोही क्रम में सजाएं, तो आरोही क्रम मतलब बढ़ते क्रम, तो क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, तीन दूनी छह, पांच इकाई पांच, और यहां देखिए ठीक है बढ़ रहा है, सात दूनी चौदह और पांच चौक बीस, मतलब यहां से घट रहा है, इसका बढ़ते क्रम होना चाहिए, आरोही मतलब बढ़ते क्रम, ये आपका नहीं बढ़ रहा है। पांच चौक बीस क्रॉस गुना करेंगे, सात चौक अट्ठाईस, ये तो आपका घट रहा है पहली बार में, तो ये आंसर नहीं होगा क्योंकि बढ़ना चाहिए गुना पे। सात इकाई सात, चार तिया बारह, तो यहां भी आपका ये भी आपका नहीं बढ़ रहा है। सात दूनी चौदह, हाँ यहां ये बढ़ रहा है, सॉरी चौदह से आपका बीस हो रहा है, चौदह से आपका बीस हो रहा है, मतलब ये बढ़ रहा है, मतलब ए इसका सही उत्तर आ जाएगा, ए इसका सही उत्तर आ जाएगा, ठीक है, ए इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, हाँ ठीक है, ए इसका, ये देखिए पांच से छह हुआ, चौदह से बीस हुआ, मतलब बढ़ रहा है, मतलब ए इसका सही उत्तर है, ठीक है। पानी का एक ड्रम तीन बटा चार भरा हुआ, पानी का ड्रम मान लिया एक्स था, इसका तीन बटा चार भरा हुआ था, इसमें से क्या किया, नौ लीटर पानी निकाल दिया। जब नौ लीटर पानी निकाल दिया तो बचा कितना, या एक बटा दो भरा रह गया, मतलब टोटल एक्स का एक बटा दो भरा रह गया। अब इसको जब इधर सॉल्यूशन करेंगे तो तीन x by four minus x by two आ गया, तो आंसर नाइन। एलसीएम आ जाएगा आपका, एलसीएम आ जाएगा आपका यहाँ पे चार, तो थ्री एक्स और यहाँ पे टू एक्स नाइन, तो यहां से एक्स बराबर आ गया, उधर चल जाएगा तो नौ चौक छत्तीस लीटर आंसर आ गया, नौ चौक छत्तीस लीटर आंसर आ गया, मतलब बी इसका सही उत्तर आएगा, ठीक है, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार पर पावर इकसठ प्लस चार पर पावर बासठ और चार पर पावर तिरसठ और प्लस चार पर पावर चौसठ को पूर्णतः विभाजित किया गया? देखते हैं यहां पे एक बात समझेंगे कि यहां से अगर हम कॉमन लेते हैं, चार पर पावर इकसठ अगर हम कॉमन लेते हैं तो यहां से आएगा वन प्लस चार पर पावर एक प्लस चार पर पावर आपका दो प्लस चार पर पावर तीन, ठीक है। जब इसको सॉल्व करेंगे तो चार चौक सोलह और सॉरी ये चौसठ और चौसठ और यहां पे आ गया सोलह और चार एक पांच यहां पे आ गया, तो यहां पे छह चार दस पांच पांच ये आ गया और छह एक छह एक सात आठ पचासी आ गया, ठीक है, तो ये आ गया पचासी। देख लीजिए इकसठ लेंगे तो ये आएगा चार पर पावन, चार चौक चौसठ और आठ, ठीक है, सोलह, ठीक है, और पाँच, सोलह चौसठ हो गया सत्तर, अस्सी, अस्सी और पाँच पचासी, ठीक है। अब ये किससे कटेगा इसके बारे में बताना है, तो थोड़ा सा एक बात समझो, क्या हम इसको, क्या हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, क्या हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, पांच चौक बीस, आठ चौक बत्तीस, ठीक है, पांच चौक बीस, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस दो चौंतीस लिख सकते हैं। अब बताइए इसके साथ ये मल्टीप्लाई है तो बताएंगे कि क्या ये दस से डिविजुअल होगा, मतलब ये सभी को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा बताएंगे वो दस से डिविजुअल होगा, क्योंकि एक बार जीरो आ गया तो वो दस से डिविजुअल होना बंद नहीं होगा, मतलब वो दस से डिविजुअल होगा, ठीक है। क्या बोले परफेक्ट ज्ञान? अच्छा आपका सवाल क्या है बताएंगे, सवाल क्या है बता देते हैं। परफेक्ट ज्ञान उसका हम लास्ट में आपको सारी चीज बता देंगे, ठीक है। आपका जो आंसर है वो हम आपका जवाब दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं। आप ही लोग जैसे बोलते हैं कि भाई आ, सर इजी क्वेश्चंस में समय नहीं दीजिए, ठीक है, आप ही लोग में बहुत लोग बोल देते हैं कि सर इजी क्वेश्चन में समय नहीं दीजिए। परफेक्ट ज्ञान हम आपको सारे चीज डिटेल आपका रियल नंबर के बारे में हाँ बता देंगे आपको, कोई दिक्कत नहीं। लास्ट तक रुकिएगा, हम लास्ट में आपको रियल नंबर का पूरा सम्मिश्र संख्या का आपका पूरा डाटा निकाल देंगे, ठीक ना, बने रहिएगा, हम लास्ट में आपको करवा देंगे, बस बीस मिनट और रुकिए। बोला गया है कि यहां पे इसको दूसरे बहुपद से डिवाइड किया गया, ठीक है, देखिए दूसरे बहुपद से डिवाइड किया गया। परफेक्ट ज्ञान आप बने रहेंगे, आपको हम बता देंगे, टोटल बारे में बता देंगे, कभी नहीं भूलिएगा, पूरा क्लियर कर देंगे, ठीक है। चलिए जब इसको इसको डिवाइड करना है, यहां छह एक्स स्क्वायर है, यहां तीन है, तो इसको लिख सकते हैं टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो अब इसको जब सॉल्यूशन करेंगे तो ये आएगा सिक्स स्क्वायर पावर फोर, ठीक है, चार दूनी आठ एक्स क्यू आएगा, ठीक है, और यहां पे आ जाएगा आपका कितना, टू गुना एक्स, मतलब ये दो एक्स स्क्वायर आएगा। आप बचपन में यहाँ पे किए होंगे, एट क्लास में शायद इसका था, तो एट क्लास, क्लास में आप किए होंगे इस तरीके से, तो ये आपका कट गया और ये भी आपका कट गया, आपका हो गया, बच गया यहाँ पे पंद्रह एक्स स्क्वायर, ये बच गया, और यहां पे आ गया इक्कीस एक्स और प्लस सात, ठीक है।
अब एक बात बताएंगे कि यहां पे पंद्रह एक्स चाहिए तो यहां सिर्फ पांच से गुणा करेंगे तो पांच तिया पंद्रह एक्स, पांच चौक बीस एक्स और यहां पे आ गया पांच, ये कट जाएगा, ये आ गया एक्स और ये आ गया दो। अब यहां हम लोग के अनुसार इतना आया, लेकिन क्वेश्चंस में वहां दे रखा है, क्वेश्चंस में आपका दे रखा है वहां पे सात में सौ प्लस दो आएगा, ठीक है, सात पॉजिटिव है। यहाँ पे एक्स प्लस टू आया है शेषफल, हम लोग के अनुसार देखिए शेषफल इतना दे रखा है, लेकिन क्वेश्चन में बोला है कि विभाजित करने पर शेषफल आता है, विभाजित करने पर शेषफल आ रहा है कितना, ए एक्स प्लस बी आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि x का जो मल्टीपल है वो a का मान है और b का आपका दो है, मतलब a बराबर आपका हो गया वन और b बराबर हो गया आपका कितना, दो। ये आंसर आएगा वन और टू आएगा, मतलब c इसका सही उत्तर आएगा, ठीक है, c इसका सही उत्तर आएगा, ठीक है। हाँ अंकिता कुमारी, ठीक है, ये आंसर आ गया कितना, वन इस टू टू आ गया, ठीक ना। हाँ क्या लक्ष्मण कुमार, एक क्वेश्चन नंबर 128, आप इतना पीछे हैं मेरे भाई, मेरे दोस्त, इतना पीछे आप कैसे हो लक्ष्मण कुमार, आप इतना पीछे कैसे हैं? 128 यहां पे इतना कंप्लीट हो गया। अब देखिए इसका अगर हम बात करें, थोड़ा सा इसका कॉन्सेप्ट समझेंगे। अगर किसी फ्रैक्शन का a बटा b और b बटा c और c बटा e, अगर ये फ्रैक्शन दिया हुआ है, ये e बटा f फ्रैक्शन दिया हुआ, अगर इसका एचसीएफ निकालना होगा, अगर इसका एचसीएफ निकालना होगा तो ऊपर का एचसीएफ है ना, ऊपर का क्या लेंगे, एचसीएफ, एचसीएफ जो निकालना ऊपर का वही लेना है, और बी, बी सी एफ का एलसीएम। अगर एलसीएम निकालना है तो एलसीएम निकालना है तो ऊपर का एलसीएम, और एलसीएम निकालना है तो नीचे का आपका क्या हो जाएगा, एचसीएफ। मतलब एलसीएम निकालना है तो ऊपर का एलसीएम इसका अपोजिट हो जाएगा, एचसीएफ निकालना ऊपर का एचसीएफ इसका अपोजिट हो जाएगा। ये आपका फ्रैक्शन में ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये फ्रैक्शन में आप ध्यान रखेंगे। तो एचसीएफ निकालना है तो ऊपर का एचसीएफ निकालेंगे, दो आठ सोलह दस का एचसीएफ हो जाएगा दो, ठीक है, और एल नीचे आ जाएगा, ऊपर एचसीएफ नीचे एलसीएम आ जाएगा, तो नीचे एलसीएम आ जाएगा आपका कितना, 81। ए इसका सही उत्तर आएगा, ए इसका सही उत्तर। हाँ दो बटा इक्यासी, दो बटा इक्यासी, बहुत बढ़िया मेरे भाई, सभी का आंसर आ रहा है मेरे दोस्त। एक मिश्रण में रेत और रोड़ी, एक मिश्रण में रेत और रोड़ी, जबकि रोड़ी और सीमेंट ये दिया हुआ है और इसका रेशियो निकालना है। देखिए इसका दे रखा है सेवन रेशियो नाइन, और जबकि रोड़ी और सीमेंट का दे रखा है इतना। यहां से रेशियो निकाल लेंगे आराम से, है ना, यहां से रेशियो निकाल लेंगे, यहां पे आ जाएगा आपका सिक्स और यहां आ जाएगा नाइन, है ना। तो यहां पे आपको निकालना क्या, रेत और सीमेंट का। तो रेत और सीमेंट का आ गया यहाँ पे देखिए इतना, और यहाँ पे हमको रेत और सीमेंट का चाहिए, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, यहाँ पे रेत और सीमेंट को ही देखना है। तो यहाँ सत्रह से सत्रह कट गया आपका टू से, और ये आ गया three, two is to three, इस, इसका सही आंसर आ गया two is to three, two is to three इसका आंसर आ गया। हाँ ठीक ठीक, आगे बढ़ते हैं। कह रहा कि पी क्यू आर एक संयुक्त रूप से एक व्यवसाय शुरू किया, या सहमति हुआ कि पी छह महीने के लिए पच्चीस सौ रुपया लगाएगा। देखिए यहां P Q R, P Q R की अगर बात करें तो ये पी छह महीने के लिए पच्चीस सौ रुपया लगाया और क्यू पांच महीने के लिए चौवालीस हजार रुपया लगाया और आर तीन महीने के लिए इतना लगाया। तो कितना जीरो पूंजी में कट रहा है, पूंजी वाले जीरो को काट देंगे क्योंकि बाद वहां कटना भी है, यहीं पे काट देते हैं। तो पी छह महीने के लिए पच्चीस रुपया लगाया, मतलब छह इंटू कितना पच्चीस, इतना ब्याज मिलेगा, इतना के लिए ब्याज मिलेगा। पांच महीना चौवालीस, पांच महीना कितना चौवालीस रुपया, इतना के लिए ब्याज मिलेगा। और तीन महीने के लिए, तीन महीने के लिए ही मिला है पचास रुपया लगाया इन्वेस्ट, तो इतना के लिए ब्याज मिलेगा। यहां पे जीरो जीरो इसलिए काट दिए कि बाद में जीरो कटना ही है तो हम वहीं पे काट कर दिए तो कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। पांच इकाई पांच, पांच पचे पच्चीस, पांच दहे आपका कितना पचास, ठीक है, सब कट रहा है। अब देखिए तीन दूनी बाईस दूनी ये आ गया पांच, तो पांच तिया पंद्रह, ये आ गया बाईस और ये आ गया पांच तिया पंद्रह। अब बोला गया है कि एक लाख चार हजार कुल लाभ में से एक लाख चार हजार टोटल लाभ हुआ। यहां पे देखा जाए तो पंद्रह पंद्रह तीस और बाईस, तीस बाईस हो जाएगा आपका बावन, और इंटू निकालना है पी का मान कितना होगा, पी का भाग पंद्रह हो जाएगा। ये दो बार में कट गया, पंद्रह दूनी तीस, तीस पर कितना जीरो, तीन जीरो, ये आंसर आ जाएगा सी, इसका सही उत्तर आ जाएगा, सी इसका सही उत्तर आ जाएगा। बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आ रहा है। हम्म, ठीक ठीक। यहां पे रो, रेत और रोड़ी और सीमेंट का रेशियो दे रखा है सेवन इस टू नाइन और ये सिक्स इस टू सेवन। तो एक प्लॉटिंग मेथड होता है, यहाँ पे जो खाली प्लॉट खाली हुआ है तो क्या करें, बगल वाले ये वैकेंट को भर देगा। यहां भी प्लॉट खाली है तो वैकेंट वाला जो उसके बगल वाला है वो भर के इसको भर देगा, तो इसको गुणा कर देगा।
इसको गुणा कर देगा तो यहाँ पे जब हमको रेत क्या निकालना है हमको, देखिए यहाँ पे रेत और सीमेंट का निकालना है तो रेत को गुणा करिए सत्रह गुना छह और रेशियो सीमेंट का निकाल लेंगे नौ गुना सात, सत्रह से सत्रह कट गया, तीन दूनी और तीन तिया ये कट गया, answer two is to three आ गया, ठीक है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ये सवाल देखेंगे, करे यदि n मानों का x1 x2 dot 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 x n में प्रत्येक में बारह घटाया गया है, देखेंगे आप, थोड़ा सा समय लगेगा इस बात को थोड़ा सा देखेंगे। X1 में बारह घटाया, x2 में बारह घटाया, x3 में बारह घटाया, डॉट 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 xn में बारह घटाया, तो इसका योगफल देखा गया आपका 92। इसका योगफल कितना आया? 92 है, ये आपका देखा गया। क्लियर है? ये आपका 92 आया तो ये आपका देखा गया, कोई दिक्कत यहां तक? इस बात को समझ पाए मेरे भाई? हाँ ठीक है, सभी लोग को समझ में आ गया है, बहुत बढ़िया। अब एक बात बताएंगे कि ये माइनस बारह माइनस बारह माइनस बारह कहां तक जाएगा? एक्स प्लस कर देंगे क्योंकि जोड़ है। ये आपका x one x two plus x three dot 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 plus x n. एक बात बताइए, ये 12 12 12 12 कहां तक जाएगा? एन तक जाएगा। तो हम 12 गुना एन कर देते हैं, तो 12 गुना एन कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा 92 प्लस बारह एन। जैसे यहां पे 12 12 12 प्लस 12 प्लस 12 डॉट डॉट एन तक जाएगा तो हम क्या करेंगे, टोटल आ जाएगा 12 एन। ठीक है, हम कहेंगे 12 12 12 10 तक जाएगा तो टोटल अगर बात करें तो 12 गुना 10 कर देंगे, आ जाता है ना 120। इसी तरीके से इसको कर दिए, ठीक है, एक आ गया यहाँ पे, ये आ गया। अब दूसरा बात बोला कि 8 घटाया गया है, यहां पे 8 घटाया गया है, सब में 8 घटाया गया है, डॉट डॉट डॉट, तो यहां से x पर पावर n, x n और माइनस आठ, तो हो जाएगा आपका, देखिए कितना बोला है, 208 आ गया। तो इसी तरीके से जब हम x1, x2 और x3 dot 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 xn तक अगर देखें तो ये 8 8 8 उधर चल जाएगा, 208 प्लस प्लस आ जाएगा 8n आ जाएगा। तो यहां से, यहां से आ गया आपका इतना। चलिए धन्यवाद मेरे भाई।
हाँ ठीक है ठीक है अंकित अंकिता कुमारी, कोई दिक्कत नहीं। हाँ आज सबका तबीयत खराब हो गया, अंकिता का भी है, गुड़िया का भी है। चलिए, अब बताएंगे दोनों इसका सम इतना और इसका सम इतना, तो हम कह सकते हैं कि भाई कि दोनों का सम आपका बराबर हो जाएगा, मतलब 208 208 प्लस एट एन, ये अगर इधर आएगा, ये अगर इधर आएगा तो फोर एन हो जाएगा, और ये उधर जाएगा तो बिरानवे को 208 से घटा देंगे, बताएंगे कितना आएगा। बिरानवे को 208 से घटा देंगे तो कितना आएगा मेरे भाई, 100, चलिए बताएंगे, बिरानवे को एक जहां पे घटा देंगे 108, तो ये आ जाएगा आपका कितना, ये आ जाएगा 6, 116 आ जाएगा शायद, देख लीजिए। और ये 4 से कट गया, 4 दूनी 8, ये आ गया n बराबर आ गया कितना, 29। निकालना क्या है, कर दिए गए n, n मानों का माध्य कितना है, n मानों का माध्य कितना है, इसके बारे में आपको निकालना है। तो यहां पे n जब मान आ गया, n आपका 29 आ गया, इसका माध्य निकालना है तो 92, 92 कहीं भी ले लें, यहां या यहां ले लेते हैं, कहीं से भी ले लेते हैं, माध्य को वही आएगा। इसको जब n से डिवाइड कर देंगे तो वही मान आ जाएगा, n से इसको डिवाइड कर देंगे तो वही चीज आ जाएगा। तो ध्यान रखेंगे, जब n बराबर यहां पे, n बराबर अगर यहां पे हम, तो यहां पे आएगा 92 प्लस 12 इंटू ट्वेंटी नाइन, या यहां पे पहले इसको एक काम करते हैं, इसको यहां से डिवाइड करते हैं, तो 12 प्लस यहाँ 12 प्लस 29 और यहाँ पे आ जाएगा, मतलब सॉरी ये आपका 92 और बटा 29 करेंगे तो कितने बार में कटेगा, कितने बार में कटेगा बताएंगे, बताएंगे मेरे भाई कितने बार में कट जाएगा। ठीक है, तो ये लगभग आपका 29 तिया सतासी के आसपास कटेगा, मतलब ये आ जाएगा 12 प्लस थ्री इतना के समथिंग आएगा, है ना। तो बारह तीन, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और इसको हम सत्रह को मान सकते हैं, इसको सत्रह को दो मान लें तो आंसर आपका आ जाएगा ए, इसका ए इसका सही उत्तर आ जाएगा। ठीक है, ठीक है, ये आ जाएगा। मतलब इसको हम बोल सकते हैं ना कि 3.2 मान सकते हैं, तो पौने तीन, पंद्रह पॉइंट आपका दो आ जाएगा आंसर। क्या इस बात को समझ पाए, क्लियर है?
अब देखिए, यदि किसी भिन्न का अंश को 80 परसेंट, भिन्न के अंश को 80 परसेंट मान लेते हैं ये P और Q आपका भिन्न है, इसका 80 परसेंट घटा दिया गया है, 80 परसेंट घटा दिया मतलब तो ये 20 परसेंट हो जाएगा, और हर में 60 परसेंट घटा दिया मतलब ये 40 परसेंट हो जाएगा। कोई भी चीज अपने आप में 100 परसेंट होता है, तो प्राप्त भिन्न आपका पांच बटा छह है, परसेंट से परसेंट कट गया, परसेंट से परसेंट कट गया, ये कट गया आपका दो बार में और ये कट गया आपका तीन बार में, मतलब P बाई Q आपका हो जाएगा फाइव बाई थ्री, मतलब B इसका सही उत्तर होगा, B इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं मेरे भाई। कर एक महिला अंकित मूल्य पर 24 परसेंट के छूट के साथ एक कार खरीदती है, ठीक है, मार्केट प्राइस जो था ये 100 था, और जो महिला है, जो महिला एक महिला है अंकित मूल्य जितना ले था उसका 24 परसेंट छूट के साथ एक कार खरीदती है, मतलब सीपी इसका कितना होगा, 24 परसेंट छूट पे खरीदती है, तो इसका 24 परसेंट अगर होगा तो ये छिहत्तर में खरीदेगी, मतलब वो कार 76 रुपया में खरीदेगी, 100 रुपया दाम था उसमें 24 परसेंट डिस्काउंट दिया तो छिहत्तर में खरीदेगी। फिर बोला अंकित मूल्य पर 20 परसेंट पे जब बेचेगी तो 20 परसेंट अधिक में बेचेगी तो एक सौ एक सौ बीस में बेचेगी, मतलब ये सेलिंग प्राइस है, तो कितने का यहाँ पे बोले बोला जाएगा कि कितना का मुनाफा हुआ, तो मुनाफा देखेंगे 24 और 20 44 का मुनाफा हुआ, और किस पे, छिहत्तर पे, गुणा क्या करेंगे 100, ठीक है, उन्नीस उन्नीस सौ का छिहत्तर और ये आगे आपका ग्यारह, तो ग्यारह सौ बटा उन्नीस परसेंट, मतलब आंसर आ जाएगा 57, इतना आंसर आएगा, ए इसका सही उत्तर आएगा। ठीक है, क्या सभी का आंसर आ रहा है? बहुत बढ़िया, ए का ए ए, ए सभी का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, सभी का आंसर आ रहा है। अगले सवाल का आंसर बताएंगे मेरे भाई। हाँ, मोना मिश्रा, डी सिंह, सभी का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया मेरे भाई। कितने प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर एक धनराशि 20 वर्ष में चार गुनी हो जाएगा? इसका मतलब क्या हुआ कि P एक रुपया था और गुणी हो गया कितना, गुणी बोला है चार गुणी हो गया, इसका मतलब एक रुपया था, एक रुपया मूलधन था, अमाउंट हो गया चार, मतलब उसको चार रुपया रिटर्न करना पड़ेगा। मतलब यहां पे ब्याज देखिए कितना मिल रहा है, ब्याज तीन हो गया, मतलब एस आई तीन हो गया, तो यहां से निकालना है रेट परसेंट, तो रेट परसेंट होता है ब्याज गुना सौ, मूलधन गुना टाइमिंग। टाइमिंग कितना है भाई, बीस साल टाइमिंग है, बीस साल टाइमिंग है, तो ये आपका पांच से कट गया, तो ये आ जाएगा पंद्रह परसेंट, मतलब पंद्रह percent. B is the right answer, इसका बी सही आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया।
अच्छा ठीक है, बड़ा बड़ा लिखेंगे, ठीक। एक किसी कार्य का 75 परसेंट, देखिए एक किसी कार्य का 75 परसेंट तीस दिन में काम करता है, इसका मतलब क्या हुआ कि तीन बटा चार काम तीस दिन में किया, तो बताएँगे कि एक काम पूरा कितना दिन में करेगा, तीस चार बटा तीन करेंगे तो ये दस आ जाएगा, मतलब टोटल ए एक दिन में काम को, एक काम को चालीस दिन में करेंगे। बी के अगर बारे में बोला गया है कि 50 परसेंट अट्ठारह दिन में, तो 100 परसेंट आपका कितना दिन में, 36 दिन में। क्या इस बात को समझ पा रहे हैं? तो सबसे पहले हम देखेंगे टोटल वर्क कितना आएगा। तो टोटल वर्क की अगर बात करें तो टोटल वर्क आ जाएगा आपका 36, 40 और यहां पे इतना आएगा, ठीक है, जीरो जीरो ये नौ बार में, यहां से छत्तीस ये दस बार में। यहां देखिए क्या बोला गया, यदि वे एक साथ मिलकर कार्य करते हैं तो कार्य का कितना भाग एक दिन में कंप्लीट करना है, एक दिन में। तो एक दिन में काम कितना करता है, देखिए एक दिन में टोटल काम करता है उन्नीस और करना है तीन सौ साठ काम, तो टोटल काम कितना हो जाएगा, कितना भाग काम एक दिन में हो जाएगा, तो उन्नीस बटा तीन सौ साठ भाग काम हो जाएगा। कितने दिन में, एक दिन में। कितने दिन में, एक दिन में। सीई इसका सही उत्तर होगा। एक लड़की 16 किलोमीटर की गति से साइकिल चला सकती है, ठीक है। यहां से एक चीज करते हैं, देखिएगा थोड़ा सा, या तो आप ऐसे निकाल दे, लेकिन एक चीज या तो ऐसे निकाल दो कि आ, निकालना पैदल, मतलब पैदल का यात्रा को, पैदल की दूरी को हम मान लिए x, पैदल की दूरी को x मान लिए और पैदल चल रहा चल रही है सात, और ये टोटल दूरी आपका 109, 109 माइनस एक्स कर देंगे तो वो चल रही है कितना, 16 से। और टोटल समय देखा गया तो ये 8.5 घंटे लगते हैं, तो ये साढ़े आठ मतलब आठ दूनी सोलह, सत्रह बटा दो लगते हैं, मतलब ये सत्रह बटा दो आंसर आ जाएगा, सत्रह बटा दो, मतलब इसका टोटल समय लेगा सत्रह बटा दो, ये आ गया, ठीक है। अब यहां से अगर कैलकुलेशन करेंगे तो ये आप कैलकुलेशन करेंगे तो यहां आ जाएगा आपका नौ सती तिरसठ और सात, सेवन एक्स, और ये आ जाएगा आपका सोलह एक्स और सोलह सती एक सौ बारह, तो दो से कट गया छप्पन बार में, ठीक है। तो यहां पे देखा गया एक्स है, तो यहां से देखा गया ये घट घटेगा, सोलह में से सात जाएगा तो ये नाइन एक्स आएगा, ठीक है।
यहाँ पे गुणा करेंगे तो सत्रह सत्रह छक्का एक सौ दो मतलब यहाँ पे दो, और सत्रह पचे पचासी मतलब पंचानवे, दस जोड़ देंगे तो ये सात सौ तिरसठ घट गया। तो यहाँ बारह में से तीन गया नाइन, और यहाँ पाँच, या बारह में से तीन गया नाइन, और यहाँ पे आपका गया चार में से चौदह में से छह गया तो आठ छह चौदह, और यहाँ पे आ गया इतना वन एटी नाइन, तो नाइन एक्स ये नाइन से कट जाएगा टू और ये वन, ये आंसर आ गया। ठीक है, ठीक है, हम्म, दिख नहीं रहा है मेरे भाई, ये क्लियर नहीं दिख रहा है, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगर हम शॉर्टकट अगर बताते हैं, थोड़ा सा देखिएगा शॉर्टकट, समझिएगा शॉर्टकट कैसे बनेगा। पैदल का हम समय निकालते हैं, देखिए पैदल का समय कैसे निकलेगा। हमको निकालना है, मान लेते हैं पैदल, तो मान लेते हैं कि साढ़े आठ घंटा जो चला है वो साइकिल की ओर चला है, तो साइकिल से चला है तो सोलह पच्चे अस्सी जीरो और सोलह अठी अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस, और यहां पे सोलह पच्चे अस्सी एक सौ अट्ठाईस, और यहां पे आ जाएगा एक सौ छत्तीस। ठीक है, और एक सौ छत्तीस चला है, लेकिन यहां बोला है एक सौ नौ ही चलना है, ये ज्यादा चल गया मेरे भाई, ये ज्यादा चल गया, कितना ज्यादा चल गया। और दोनों के चालों का अंतर देख लेते हैं, दोनों के चालों का अंतर देखा गया यहाँ पे नौ, और ये आपका घट जाएगा मेरे भाई सत्ताईस और नौ, तो ये नौ ती आपका आ गया, ये तीन घंटा आ गया। अगर ये तीन घंटा पैदल से चलेंगे, तीन घंटा, और इसकी चाल है सात, तो सात इंटू थ्री कर देंगे तो ये ट्वेंटी वन किलोमीटर आंसर आ जाएगा, ट्वेंटी वन किलोमीटर आंसर आ जाएगा। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। ये आप शॉर्टकट भी कर सकते हैं। पैदल का समय निकाल लिए, अगर पैदल को चलना है तो पूरा पूरा जो आठ साढ़े आठ घंटा चला है उसको चला दो तो अपोजिट वाले साइकिल से। जब वो साइकिल से चलता है तो 136 किलोमीटर की दूरी तय करता है, लेकिन यहां तय करना है 109, तो एक्स्ट्रा कितना कर लिया 27, और दोनों के चालों के अंतर से डिवाइड कर देंगे तो चालों के अंतर से डिवाइड कर देंगे 9, 9 से डिवाइड किया मतलब तीन घंटा पैदल चलेगा, तो पैदल का समय तीन घंटा आ गया, तो चालीस का सात है, सात या इक्कीस, इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अब यहां से बात कर रहा है कि दोनों वर्षों के दौरान दुकान ए की कुल बिक्री, दुकान ए की कुल बिक्री, देखिए दुकान ए की कुल बिक्री जोड़ दीजिए, यहां पे आ गया नौ सात सोलह एक सौ साठ। ठीक है, फिर क्या बोला गया है, दोनों वर्षों के दौरान दुकान की, दुकान पांच की कुल बिक्री कितने प्रतिशत के बराबर है, पांच की बिक्री तो पांच पांच दस, सात पांच बारह, एक सौ तीस। किसका निकालना, दोनों वर्षों के दौरान दुकान पांच की कुल बिक्री के कितना परसेंट है, मतलब ये बोला है इससे कितना परसेंट है, कम या अधिक नहीं बोला है, कितना परसेंट है।
ज़ीरो ज़ीरो, सोलह सौ बटा तेरह परसेंट। तो ये आंसर कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा देखो, तेरह कहीं तेरह, ठीक है, तीस, तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है, छब्बीस चालीस, तेरह तिया उनचालीस, लगभग आपका एक सौ तीस परसेंट हो जाएगा। सी इसका सही उत्तर आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन किसमें मेरे भाई, इसमें हाँ ऑप्शन को यूज कर सकते हैं, हाँ ऑप्शन को भी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन भी यूज कर सकते हैं। अब आ गया कि जब सूर्य सूर्य की उन्नयन कोण 60 डिग्री से घटकर 45 हो जाने पर, मतलब सूर्य की कोण देखेंगे यहां से समझेंगे, यहां क्या हुआ कि सूर्य पहले यहां पे था और सूर्य जब यहां था तो इसका एंगल बन रहा था यहां पे 60 डिग्री का, लेकिन सूर्य यहां से खिसक कर यहां आ गया। जब अब यहां से देखा गया तो इधर बन रहा है, मतलब ये आ गया कितना, सूर्य पहले ऊपर में था तो यहां 60 डिग्री बना, सूर्य थोड़ा सा खिसक के नीचे आया तो यहां पे ये 45 डिग्री हुआ। तो यहां पे बोल रहा है कि परछाई 10 मीटर बढ़ गया, मतलब यहां से यहां तक 10 मीटर, ठीक है। इमारत की ऊंचाई निकालना, ये 60 तो ये कितना होगा बउआ, रूट थ्री, और ये कितना होगा वन, ये 45 है तो सामने वाला वन और ये पूरा आपका क्या होगा वन। अब एक बात बताएंगे कि इसी इसी लाइन को ये रूट थ्री बता रहा है और ये वन बता रहा है, तो क्या क्या करेंगे, बराबर कर देंगे। वन में आसान होगा बराबर करने के लिए, तो यहां रूट थ्री, तो यहां इसका रेशियो रूट थ्री दिया हुआ है, तो बताएंगे ये पूरा आपका वन है तो ये रूट थ्री माइनस वन होगा। क्या इस बात को समझ पा रहे हैं? अब ये दस बराबर रूट थ्री माइनस वन है, रूट रूट थ्री माइनस वन बराबर दस है, निकालना किसको है, निकालना हाइट को, तो ये आ जाएगा रूट थ्री, ठीक है। अब यहां से रूट थ्री आ जाएगा, ठीक है, हाइट निकालना रूट थ्री, तो कंजुगेट मल्टीप्लाई भी हम कर सकते हैं। यहाँ पे रूट थ्री है तो रूट थ्री प्लस वन और ये रूट थ्री प्लस वन करेंगे तो यहां से आ जाएगा आपका बटा में तीन में से दो चल गया ये दो, और ये आ जाएगा आपका दस, इतना आ जाएगा, ठीक है। तो पांच आएगा, तो फाइव रूट थ्री नहीं है कहीं पे, देख लो फाइव रूट थ्री नहीं है, बताएंगे फाइव रूट थ्री यहां नहीं है।
या इसी तरीके से मान सकते हैं, फाइव रूट थ्री नहीं है और यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आपको कंजुगेट मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑप्शन देखिए ये, ये आपका दिया हुआ ऑप्शन, ये ऑप्शन दिया हुआ है सी, देखिए है ना, ये दिया हुआ है टेन रूट थ्री, ये दिया हुआ है, ठीक है, सी दिया हुआ है, सी इसका सही उत्तर आ जाएगा। हाँ सी इसका सही उत्तर आ जाएगा। नहीं यहाँ दिया हुआ नन ऑफ these नहीं होगा, यहाँ पे दिया हुआ है, हमसे कंजुगेट मल्टीप्लाई करके दिया, यहाँ पे विदाउट कंजुगेट मल्टीप्लाई करके दिया हुआ है, तो आगे हमको उतना करने की जरूरत ही नहीं थी। उस त्रिभुज की क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका शीर्ष ये ये दे रखा है। तो आप बताएंगे कि जो त्रिभुज का जो फॉर्मूला होता है आप जानते होंगे, ये आपका है एक्स वन वाई वन और ये आपका एक्स टू वाई टू, ये आपका एक्स थ्री वाई थ्री। और हम जानते हैं कि इसका एरिया होता है, क्या एरिया होता है भाई, एरिया होता है एक्स वन, तो एक्स वन कितना है नाइन, और होता है Y two minus Y three, Y two minus Y three ये वन आ गया। फिर होता है एक्स टू, एक्स टू आपका कितना है दो, और एक्स टू हुआ तो उधर होगा Y three minus Y one, Y three minus Y one मतलब दो, ठीक है, Y Y three minus Y one. यहां पे जब एक्स थ्री लेंगे तो एक्स थ्री का मान देखते हैं कितना आ रहा है, एक्स थ्री का मान यहां पे थ्री है, एक्स थ्री लेंगे तो यहां पे लेंगे आपका एक्स थ्री लेंगे तो y Y three Y one, ठीक है, तो यहां से आ जाएगा वाई वन, तो वाई वन आ गया टू और वाई टू ये माइनस थ्री ये आ जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं क्या आंसर आता है। तो यहां से आएगा तीन में से दो चल गया तो नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, और ये माइनस आ गया तो ये आपका आ गया माइनस वन माइनस दो हो जाएगा, और यहाँ से देखा गया माइनस तो माइनस थ्री, ये माइनस थ्री आ गया, तो यहाँ से आ गया आपका, देख लेंगे कि यहाँ पे तीन दो पाँच, अट्ठारह में से पाँच चल गया तो ये आ गया तेरह, अट्ठारह में से पाँच चल गया कितना, यही जाएगा देखिए तो, हाँ तेरह, तो ये आ गया six point five, six point five इसका उत्तर आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव। हाँ हाँ, मैट्रिक्स से भी आप निकाल सकते हैं, उससे भी आसान होता है सॉल्व करना। चलिए, कह रहा है शरबत के दो मिश्रण है, पहले मिश्रण में पानी और शरबत का अनुपात, पहले मिश्रण में, पहले मिश्रण में पानी वाटर और शरबत का जो रेशियो दे रखा है वो फोर रेशियो थ्री दे रखा है।
दूसरे वाले मिश्रण में यह बोल रखा है कि थ्री रेशियो आपका टू दे रखा है। अब क्या किया गया है, दोनों को क्रमशः एक अनुपात दो के अनुपात में इसको मिलाया गया है। मतलब ये एक अनुपात और दो के अनुपात में क्या किया गया, मिलाया गया है। और मिलाने के बाद किया गया एक नया बर्तन में मिला दिया जाता है। तो एक नए बर्तन में वाटर और शरबत की प्रतिशत मतलब सॉरी रेशियो क्या होगा इसके बारे में। तो सबसे पहला बात करेंगे, यहां आ गया सात और यहां पे आ गया पांच। तो एक काम करेंगे कि यहां पे वन लिया, यहां दो लिया था। सबसे पहले हमको यहां वन अनुपात दो लेने के लिए, इससे वन इसको दो अनुपात लेने के लिए सबसे पहले इसको बराबर करना पड़ेगा, तभी हम वन अनुपात दो, दो ले सकते हैं। जैसे हम कह रहे हैं कि तीन अनुपात चार है तो इसको हम बनाना है वन इस टू टू बनाना है, इसको वन इस टू टू बनाना है तो इसको मतलब गुना करेंगे, इसको पहले बराबर करेंगे, यहाँ चार और यहाँ तीन बराबर कर लिए। अब यहाँ पे गुना करेंगे वन और दो, तो ये चार चार कट गया, देखिए वन इस टू थ्री हो जा, वन इस टू टू हो जाता है। तो यहाँ पे भी हम लोग वन इस टू टू लाने के लिए सबसे पहले इसको बराबर करेंगे, तो यहाँ पांच से और यहाँ पे कितना सात से बराबर हो गया कि नहीं। अब जब ये बराबर हो गया, जब बराबर हो गया, यहां से लेना कितना है एक, यहां से कितना लेना है दो, तो गुणा कर देंगे। अब देखो यहां जितना जितना आया पांच इकाई पांच, सब में गुणा कर दो, सात दूनी चौदह, यहां भी गुणा कर दो, जोड़ दो, पांच चौक बीस, चार तिया बारह, पांच चौक बीस, फोर्टीन होगा, फोर्टीन, चौदह तिया बयालीस और पांच चौक बीस, ये टोटल जोड़कर आया बासठ, और यहां पांच तिया पंद्रह, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस और पंद्रह की बात हुआ तो ये आ गया फोर्टी थ्री। यही आंसर होगा किसमें, नया वाले बर्तन में सिक्सटी टू, और ये रेशियो आएगा, ठीक है, यही रेशियो आएगा सिक्सटी टू रेशियो फोर्टी थ्री, इसका सही आंसर आएगा B is the right answer, B इसका राइट आंसर। यहां से वन इस टू टू लिया गया, इसलिए इसको हमको बराबर करना पहले। जब ये बराबर किए तो यहां सात था, यहां पांच गुना किए, यहां पांच था तो यहां सात गुना किए, और यहां से एक अनुपात में लिया तो एक गुना करेंगे, यहां से दो का अनुपात में लिया तो दो गुना करेंगे। हो सकता है यहाँ टू इस टू थ्री होता तो दो और थ्री गुना करते, ठीक है। वाटर और शरबत में यहाँ फोर इस टू थ्री था पहले बर्तन में, दूसरे बर्तन में थ्री इस टू टू था। सबसे पहले हम यहाँ पे सेवन इस टू जोड़े तो सेवन और फाइव है, और यहां से पहले वाले बर्तन से पहले वाले बर्तन से एक लिया गया, दूसरे बर्तन से ए दो लिया गया रेशियो में। तो रेशियो में जब वन इस टू टू इसको मिलाया गया तो सबसे पहले इसको हम बराबर करेंगे। जब बराबर किए, जब ये बराबर किए पांच और ये सात, क्यों ये वन इस टू टू तभी हो पाएगा जब ये बराबर होगा, जब ये बराबर होगा तभी हम वन इस टू टू कह सकते हैं, अन्यथा वो वन इस टू टू कैसे ले पाएंगे। अभी हम आपको समझाएं कि समझाने की कोशिश किए कि थ्री इस टू फोर है मान लेते हैं, या तीन और चार ये दिया हुआ है। अब हमको ये वन इस टू टू बनाना है, वन इस टू टू लेना है, तो इसको सबसे पहले हम क्या कर दिए, बराबर कर दिए, इसको चार से, इसको क्या तीन से, तो ये बार ये बार ये बारह और बारह हो गया कि नहीं। अब वन इस टू टू बनाना है तो यहाँ वन गुना कर देंगे और यहाँ दो गुना कर देंगे, बारह बारह कट गया, मतलब वन इस टू टू हो गया। तो इसलिए इसको भी बराबर करना है, मतलब वन इस पहले बराबर करेंगे तभी तो वन इस टू टू आएगा। तो बराबर किए तो वन इस टू टू ले लिए, तो यहाँ पे पांच इकाई पांच, पांच गुना कर दिए, पांच गुना कर दिए, यहाँ पे सात दूनी कितना चौदह, एक्स्ट्रा चौदह गुना किए तो यहाँ भी चौदह, यहाँ भी चौदह गुना किए, जोड़े तो ये बासठ और जोड़े तो यहाँ पर आ गया फोर्टी थ्री, इसका सही उत्तर आ जाएगा। ठीक है। हम्म प्रवीण कुमार भूख लग गया ना, मुझे भी भूख लग गया है, खाते खाते क्लास कर लो, ऑनलाइन में तो यही सुविधा है। देखो सवाल को समझेंगे, उन उनहत्तर किलोमीटर की चाल से चलते हुए एक ट्रेन एक बिजली खंभे को आठ सेकंड में पार करती है, लेकिन एक प्लेटफॉर्म को बत्तीस सेकंड में पार कर जा रही है। एक बात समझेंगे, ठीक है, एक बात समझेंगे कि वो 69 किलोमीटर से जा रहा है, 69 किलोमीटर से वो जा रहा है और वो एक खंबे को पार किया, एक खंबा था उसको आठ सेकंड में क्रॉस करिए। तो यहां पे क्रॉस करना मतलब ट्रेन की खुद की लंबाई होगी। अब ट्रेन जब ये 32 सेकंड को पार कर जाते हैं, मतलब ये आ, किसको पार कर रहा है, प्लेटफॉर्म को 32 सेकंड में पार कर जा रहा है। एक बात समझेंगे कि जब एक चीज को समझेंगे, जब मतलब कोई आदमी है या बिजली की खंबा है, इसको जब आठ सेकंड में पार कर जा रहा है, तो आठ सेकंड में पार करने का मतलब ये ट्रेन की अपनी खुद की लंबाई क्रॉस करने में आठ सेकंड लगता है। और जब प्लेटफॉर्म को पार करेगा बत्तीस सेकंड लगेगा। तो अगर हम आठ सेकंड घटा देते हैं, क्योंकि बत्तीस सेकंड जो आठ सेकंड मतलब ये ट्रेन की जो लेंथ है उसको पार करने में आठ सेकंड लगता है किसी पॉइंट से, तो ये आ जाएगा आपका कितना, मतलब चौबीस सेकंड में, चौबीस सेकंड में सिर्फ इसको पार किया होगा प्लेटफॉर्म को। तो यहां देखिए आराम से निकल जाएगा चौबीस गुणा उनसठ किलोमीटर, तो ये आपको पांच बटा अट्ठारह कर देते हैं, क्योंकि ये ये आपका सेकंड में है तो ये भी मीटर पर सेकंड में कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए चौबीस छः चौक चौबीस, छः तिया अठारह, ये कट जाएगा आपका, पांच चौक बीस, ये आएगा कितना, इतना मीटर डायरेक्ट आ जाएगा किसका, प्लेटफॉर्म का, चार सौ साठ, चार सौ साठ।
चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, आगे। ये आज का लास्ट सवाल हुआ। यहां बोला गया है कि यदि समीकरण इतना इतना का कोई हल ना हो, कोई हल नहीं होने का मतलब ये हुआ, कोई हल नहीं होने का मतलब क्या हुआ कि वो आपका कंडीशन होता है A one by A two, B one by B two does not equal to C one by C two. ये हल नहीं होने का कब होता है? जब ये समांतर, जब ये समांतर रेखा होता है। और जब ये समांतर रेखा होगा तो इसमें क्या होगा? नो सॉल्यूशन होगा, मतलब कोई हल नहीं होगा। हिंदी में क्या बोलेंगे? कोई हल नहीं होगा। और इसी को हम लोग बोलते हैं असंगत बोलते हैं, असंगत बोलते हैं, इसी को हम लोग असंगत बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं विरोधी, इसी को विरोधी भी बोलते हैं। आपसे पूछा जाएगा, डायरेक्ट बोल देगा कि विरोधी किसको बोलते हैं। ये पैरेलल होता है, जब ये पैरेलल होगा तो कहीं मैच ही नहीं करेगा, तो ये असंगत होगा। असंगत मतलब कोई संगति नहीं होगा दोनों में, तो असंगत हो गया। विरोधी मतलब ये दोनों कभी नहीं मिलेगा, मतलब ये दोनों विरोधी है, विरोधी पार्टी का ये कभी नहीं मिलेगा, तो विरोधी हो गया। नो सॉल्यूशन कभी मिलेगा ना, तो नो सॉल्यूशन होगा। तो यहां से आप देखेंगे, यहां से पुट कर देंगे four by six three by minus के, ठीक है, और does not equal to five by minus seven. तो यही दोनों से निकाल लेते हैं सॉल्यूशन। तो ये आ जाएगा आपका फोर के और ये आ जाएगा चार तिया कितना, छह तिया अट्ठारह, ठीक है। तो यहां से के बराबर आ जाएगा अट्ठारह बटा चार माइनस में, तो निकाल देंगे चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, के का मान आ गया कितना, ये ए इसका सही उत्तर आ गया। हाँ सोनू, हाँ क्वेश्चंस हो गया आपका खत्म। चलिए क्लियर है यहां तक, यहां तक टोटल सवाल आपके कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। चलिए धन्यवाद मेरे भाई। परफेक्ट ज्ञान रियल नंबर वाले, ठीक है, बता देते हैं रियल नंबर वाले।
सम्मिश्र संख्या, इसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। और ये सम्मिश्र संख्या को ही, सम्मिश्र संख्या ही दो भाग में होता है। एक होता है आपका, इसको बोलते हैं रियल और इसको बोलते हैं इमेजिनरी, इसको वास्तविक और इसको बोलते हैं काल्पनिक। ये काल्पनिक हो गया तो यहीं पे आपका काल्पनिक ये रुक जाता है, यहां पे ये काल्पनिक हो गया तो यही काल्पनिक आपका रुक जाता है मेरे भाई, ठीक है। चलिए ठीक है, बाय सभी लोग को बाय, धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। जी जी बिहार से हूं। अब यहां पे वास्तविक, अब जब रियल आएगा तो ये आपका होता है परिमेय संख्या। अब रियल नंबर को दो भाग में बांटते हैं, परिमेय संख्या और ये अपरिमेय संख्या, है ना, रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर, ठीक है, रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर, ठीक है, क्लियर है यहां तक। अब देखिए ये परिमेय संख्या भी दो तरीके से होगा, एक होगा पूर्णांक इंटीजर और एक होगा आपका दशमलव। दशमलव भी दो तरीके के होते हैं, एक शांत होते हैं जो आपको क्वेश्चन आया गया इसमें, और एक होते हैं अशांत, टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग। पूर्णांक भी आपका दो तरीके का होता है, एक आपका धनात्मक होता है, ऋणात्मक होता है, धनात्मक होता है और ऋणात्मक होता है, क्लियर है, पॉजिटिव और पॉजिटिव और निगेटिव। अब जब धनात्मक की अगर बात करें तो धनात्मक में आपका होता है पूर्ण संख्या, फिर प्राकृत संख्या, उसके बाद सम संख्या, उसके बाद विषम संख्या, ये होता है। तो एक बात समझे, जो सवाल बोल रखा है, बोल रखा था क्या वास्तव सम्मिश्र संख्या वास्तविक होता है? सम्मिश्र संख्या वास्तविक होता है, लेकिन उसके के साथ साथ काल्पनिक भी होता है। लेकिन ये सवाल अगर बोल दे कि वास्तविक संख्या सम्मिश्र संख्या होता है, तो ये संख्या ये होता है, तो हम कहेंगे ये सही है।
ठीक है, बात समझेगी नहीं? यही सवाल यहाँ पे पूछ रहा था। हम्म क्वेश्चन पर एक बार जाएँ, क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है कि हर वास्तविक संख्या एक पूर्णांक है, हर वास्तविक संख्या वास्तविक संख्या पूर्णांक है। हर वास्तविक संख्या कैसे पूर्णांक हो सकता है? हर वास्तविक संख्या परिमेय भी हो सकता है, हर वास्तविक संख्या आपका अपरिमेय भी हो सकता है। कितना नंबर क्वेश्चन है आपके? 131 नंबर सवाल है। हर संख्या आपके, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन से यहाँ पे हम लिए हुए हैं कि हर वास्तविक संख्या एक पूर्णांक भी होगा, वास्तविक संख्या पूर्णांक होगा तो पूर्णांक के अलावा लगे परिमेय संख्या होगा, अपरिमेय भी होगा, पूर्णांक भी होगा, डेसिमल भी होगा, धनात्मक भी होगा, ऋणात्मक भी होगा, मतलब नहीं, कोई वास्तविक संख्या सिर्फ और सिर्फ पूर्णांक संख्या नहीं होगा, मतलब और भी संख्या हो सकता है। ठीक है, दूसरा बोला है कि प्रत्येक सम्मिश्र संख्या को वास्तविक संख्या के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। जो भी सम्मिश्र संख्या उसको बोला है कि नहीं वास्तविक संख्या में ही उसको डिनोट किया जा सकता है, नहीं, सम्मिश्र संख्या आपका, सम्मिश्र संख्या आपका वास्तविक ही हो सकता है और काल्पनिक में भी आपको क्या कर सकता है, ये कर सकता है। ठीक है, उसके बाद आगे बोला गया है कि प्रत्येक वास्तविक संख्या, प्रत्येक वास्तविक संख्या सम्मिश्र संख्या के रूप में लिखा जा सकता है, ये सही है, मतलब सी इसका सही उत्तर होगा मेरे भाई, सी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, क्लियर है यहां तक? चलिए आज की सेवा यहीं पे समाप्त करते हैं मेरे भाई। तो बताएँगे कमेंट बॉक्स में ये कैसा लगा क्लास आप लोगों को, आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए, इतना समय के लिए, इतना समय तक मेरे साथ जुड़ने के लिए तहे दिल से शुक्रिया, धन्यवाद, तहे दिल से नमस्कार करते हैं, तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं आपको कि आप इतना दिन मेरे, इतना लेट से, इतने लेट से आप जगे रहे और मेरे साथ जुड़े। चलिए, हाँ सर चंदन कुमार यादव, चलिए थैंक यू मेरे भाई, थैंक यू सभी को सपोर्ट करने के लिए, थैंक यू, धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। चलिए मिलते हैं, जय हिंद, जय Bharat, good night, thank you, thank you.
आप लोग के लिए मैं एक चीज और बता दे रहा हूं कि अभी तैयार हम अभी कॉमन पेपर के लिए, सिर्फ कॉमन पेपर में जो आठ क्वेश्चंस पूछते हैं उसके लिए क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं, लगभग 200 क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं और 200 क्वेश्चन को हम टोटल आपके आ, ये क्या बोलते हैं, एक दिन में ही आपका मैराथन में लेंगे 200 क्वेश्चंस, एकदम ऐसे क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो, वहां से क्वेश्चन आने की संभावना होगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं। थैंक यू, थैंक यू मेरे भाई।